असलाम अलेकूम वेलकम चौरीब डेरीज आज मैं आप लोगों से राइस और स्वीर रेस्पी शेयर करी हूँ वीडियो को एंट तक जरूर देखे आप लोगों से शेयर करी हूँ जोकि हाइदरबादी दम बिर्यानी कच्चे अखनी की दम बिर्यानी हम बनाएंगे आज तो चलिए आज हम ये रेस्पी बनाते हैं आप वीडियो एंट तक जरूर देखे तो दम बिर्यानी बनाने के लिए हमने यहाँ पर चिकन ले लिया है एक किलो और इसको अच्छे से साफ किया है इसका पानी सारा स्ट्रेन कर लिया है यहाँ पर मैंने आट सो ग्राम जितना बासमती राइस लिया है अच्छे से वाश करकर इसको आदे घंटे या 40 मिनिंट्स के लिए मैंने बिगा कर रखा है और यह ब्राउन अनियन्स है इसको मैंने घी और तेल डाल कर अच्छे से फ्राई किया है यह देख सकते हैं यह ब्राउन अनियन्स है और ये देखे गरम मसाला इसमें मैंने डालचीनी दो ले लिये है थोड़े से लॉंग, इलाइची, शाही, जीरा और ये बे लिवस है अगर आप चाहते हैं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं आपकी मर्जी है ये जो गरम मसाली का पौडर यहां पर आपको दिखा रही हू में जो में थाबित मसाले दिखाई थी उसी से हमने इस तरह इसका पौडर बना लिया है दो भी हम इस्तिमाल करेंगे और डाल मिर्ची पौडर मैंने 4 टेबल स्पोन के खरीब लिया है घल्दी पौडर 1 टेबल स्पोन, नमक खज बे जुरत मैं इस्तिमाल करूँगी, एरा का धन्या हम इस्तिमाल करेंगे अधरक और लैसन का पेस्ट है यह मैं तीन टेबल स्पून के खरीब ले रही हूं और यह केसर इसमें दूद में डालकर मैंने भीगा कर रखा है तो लाइट साइस का कलर आया है यहां पर मैंने वन कप जितना दही ले लिया है यानि की हाफ है और थिक दही है साथी असली घी हाफ कप मैं इस्तिमाल कर रही हूं यह देखे हमने चिकन को एक बाल में लेकर इसमें सारे मसाले डाल दिये है और अधरक लैसन का पेस्ट भी डाल कर थोड़ा सा मिक्स कर लिया है और इसमें डालेंगे फ्राइ आनियंस उसको हमने सकते हैं इन तमाम चीज़ों को हम मिक्स करेंगे और इसको तकरीब बीस से पचीस नेट के लिए इसी तरह रख देंगे ताकि मसाले अच्छे से अंदर तक एंटर हो सके अब इसमें मैं डाल रहे हूं दही खरीब खरीब मैंने आदा किलो का दही इस्तेमाल किया है या थोड़ा आदा किलो से थोड़ा कम मैंने इस्तेमाल किया है दही अब इसको भी अच्छी तरह से हम मिक्स करेंगे अब यह mix हो गया है यह देखे हरी मिर्च को इस तरह हमने splits में कर दिया है अब हम इसमें डालेंगे हरा मसाला यानि की धन्या हरा धन्या पुदीना और हरी मिर्च साथ ही लेमन जूस भी इसमें डालेंगे एक नीमू मैंने ले लिया था और फिर से इसको अच्छी तरह से mix कर 4000 गंटे जो कि अब हम इसको यह जिखे भंटे तक इसी तरह मारेनेट कर रखेंगे विया हम इसमें डालैंगे ऑशहिक हमने इसमें ऑन्यों सव्राई की कि हुयी थी में बहुत जल्दी गल जाता है इसलिए मैंने और謔र इसमें दीखते मश्माशित मसाल शाही जीरा, लांग, इलाइची, दालचीनी और बेलिफ्स, साथ में हरे मसाले, कुधीना, हरा धन्या और हरी मिर्च, इन चीज़ों को डालकर हम बॉइल आने तक वैट करेंगे, यहां देख सकते हैं, इसमें उबाल आ गया है, तो अब हम इसमें डालेंगे चावल, मैंने आन्ट सो क्राम जितने चावल लिए है, तो उस हिसाब से मैंने पानी भी एक जखे खरीब डाला है, अभी मैंने सारे चावल इसमें डाल दी है, अब हम इसमें डालेंगे नमक, एराउन टू टेबल स्पून के खरीब मैं डाल रही हूं, यहां पर थोड़ा देख कर डा नमक जायदा भी नहीं, कम भी नहीं, आप अपने तेस्ट के मताबिख इसमें डाले, मिक्स करें और इसको डखन डखकर रखे, यह कुख होने में हमें 10-15 मिनिट तो लगेंगे, और इसमें मैंने डाला है, तो तो त्री टेबल स्पून के खरीब थोड़ा सा ऑईल, ऑईल से चावल स्टिक नहीं होंगी, और अच्छी तरह से कुख होंगे, तो यहाँ देखे, हमारे चावल भी कुख हो चुके है, 70-80% बाखी का तो दम में कुख हो जाएंगे, तो मैं आपको दिखाऊंगी, यह देखे, तो अभी मैं फ्लेम आफ कर दूंगी, और हम चावल को स्ट्रेंड कर लेंगे, इसका पानी, उसके लिए यहाँ पर मैंने एक स्ट्रेनर लिया है, इस तरह, और यह सारा पानी हम इसमें, इसकी पींच निकाल देंगे, अभी हम डम देने के रेट रड़ी है, तो हम एक पतीला लेकर इसमें थोड़े से चावल नीचे इस तरह डाल देंगे, और इसको इस तरह फैलाएं, अब इसमें जो हम मैरिनेट करकर चिकन रहे थे, वो डाल देंगे, इस तरह इसको डाल कर, इसको अर्जेस कर दे, और इसको यह हमने अर्जेस कर दिया है इसको, और इसके ऊपर से हम डालेंगे चावल, इसको ज्यादा मिक्स ना करें, वरना यह तूट सकते हैं चावल, तो अहिस्ता से आप इसको डाले, मैंने एक लेयर इस पर डाल दी है, फिर हमने इस पर फ्राई कियो है अनियन्स और थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे, फिर चावल की दूसरी लेयर मैं इस पर डाल दी हूँ, और इस पर भी मैंने फ्राई कियो है अनियन्स और अहरा धनिया डाल दूँगी, और इसके बाद एक चमच या कुछ भी लेकर इस तरह आप इसमें होल्स बनाए तक कि जब ये चावल दम होता है ना तो पानी इसमें आता है तो वो पानी नीचे जाएगा और हमारा चावल नहीं कलेगा, इसके बाद हमने जाफरान का दूद डाला है इसमें और साथी असली घी भी हम डाल रहे हैं, वान कप असली घी अब हम इसको कवर कर देंगे एक फॉाइल से तकि इसका धुआ बाहर ना जाए, इसके बाद इसके उपर ढखन लगा कर हम रखतेंगे, इसको टेन मिच तक तो आप कॉटन का या कोई कलॉद रखकर भी आप दम दे सकते हैं, जब तक चावल दम हो रहे हम दहीं की चटनी या दहीं का रायता बना लेते हैं, एक कप मैंने दहीं ले लिया है यहां पर, पहले दहीं को आप फेट ले, इसमें मैं थोड़ा सा नमा काट कर रहे हूं और वान टीस्पून के खरीब जीरा पॉडर, उसके बाद इसको थोड़ा सा मिक्स करूंगी, और इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसको भी मिक्स करूंगी, तो हमारा रायता बनकर रडी है, मैं प्लेन ही पसंद करते हूं, इसलिए मैंने बिल्कुल थोड़ा सा हराधनिया इ यहां पर देखे, हमारा जो चावल है, दम हो रही है, अब हम इसको साइट्स पर दम करेंगे, इस तरह घुमाते हुए, तक ही सारे साइट्स कवर हो जाए, तो इस तरह ही आप इसको दम दे, 32-35 मिनिट्स, यह दन है, अभी मैं इसको फ्लेम आफ करूंगी, लेकिन अभी हम यह ओपें नहीं करेंगे, क्योंकि चावल गरम होते है, तूटने का डर होता है, तो हम थोड़ी देर वेट करेंगे, उसके बाद इसको अटाएंगे, यह देखे, मैं टाइम हो चुका है, तो मैं इसका फॉइल निकाल रही हूँ, तो यहां देखे, माशालला हमारी बिरिय तो आप देख सकते हैं, हमारे चावल बिलकुल नहीं गले हैं, और बहुत ही अच्छे बने हैं, इस तरह से आप अहिस्ता से आप निकाले इसको, पहले उपर की लेयर हटाएं, फिर नीचे से आप निकालें, मैं आपको पीस निकाल कर दिखाऊंगी, यहां देखे, और चि चिकन पुलाओ, चिकन पुलाओ बनाना बहुत ही आसान है, और यह मज़े में भी मज़ेदार होता है, उसके लिए इस रेसेपी का पूरा वीडियो देखेगा, पसंद आया हो तो इसको जरूर अपने फ्रेंज से शेयर करें, चिकन पुलाओ बनाने के लिए सबसे पहले हम और यहां पर मैंने इस्तिमाल किये है, तमाटर दो बड़े साइस के टमाटर मैंने इस्तिमाल किये है, और साथी यहां पर चार छोटी इलाइची हरी वाली मैंने ले लिए है, और दो स्टार मैंने ले लिए है, और बड़ी इलाइची दो और साबित काली मिर्ची मैंने इस्तिमाल की है और साथी एक बड़ा कब जितना दही मसालों में मैंने ले लिया है मोटा नमक वन टेबल स्पून इस्तिमाल किया है और लाल मिर्चों का पॉडर वन टेबल स्पून हल्दी पॉडर हाफ टेबल स्पून और ये धनिया पॉडर ये भी मैंने वन टेबल स्पून के खरीब इस्तिमाल किया है जीरा पॉडर हाफ टेबल स्पून और गरम मसाली का पॉडर हाफ टेबल स्पून अद्रक और लेसन का पेस्ट मैंने फ्रश इस्तिमाल किया है यहां पर यह दो टेबल स्पून भरकर मैंने इस्तिमाल किया है और यहां पर मैंने चामबल भीगा कर रखा है, आदा गंटा पहले यह बासमती राइस है, इसको अچھely से वाश करकर आप इसको भीगाए तो दूसी तरफ यहां पर मैंने एक कप जितना ओयल इस्तिमाल किया है और दो टेबल स्पून के खरीब असली घी में इसमें डाल रही हो और साथी सापीत गरम मसाला जो मैंने ले लिया था उसको डाल दूंगी इस ओयल में मैंने ओनियन्स फ्राई कर लिये थे पहले ही और इ जब यह थोड़ा फ्राई हो जाएंगे इसके बाद हम इसमें आड़ करेंगे स्लाइस की हुई अनियन इसको फ्राई करेंगे अच्छी तरह से इसका थोड़ा सा कलर चेंज होने तक लाइट ब्राउन कलर आने तक इसको फ्राई करेंगे यहां पर इसका कलर चेंज हो चुक पर फ्राइ कर चुके हैं इसमें मैं आड़ करूंगी क्लीन कियो है चिकन के पीसे और चिकन को मैं अच्छी तरह से इसमें भून लूँगी इसका कलर चेंज होने तक यहां देखे इसका कलर कुछ इस तरह हो गया है यह चिकन जब तक टेंडर नहीं हो जाता हम इसमें कुछ नहीं आड़ करेंगे पहले अच्छे से भून लेंगे उसके बाद यहां पर मैं मसाले तमाम मसाले आड़ कर रही हूँ अब ये मसाले भी डाल कर हम इसको अच्छी तरह से फिर से भून लेंगे अब इसको मीडियम फ्रेम पर धकन धक कर हम ओयल में ही इसको कुक करेंगे और यहां देखिए यह अच्छी तरह से कुक हो चुका है और इसमें हम आड करेंगे चॉप कियो है टमाटर टमाटर में भी पानी होता है तो हमने पानी एड नहीं किया है यहाँ पर बस इसी ही तरह इसको चिकन को भोनेंगे फिर से और टमाटर भी टेंडर होनी चाहिए तो हम मीटियम फ्लेम पर ही इसको तरह कुक करेंगे धक अधक कर तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं टमाडर भी अच्छे से टेंडर हो चुके है और सारे मसालों में यह अच्छे से कुख हो चुका है इसके बाद हम यहां पर दहीं आड़ करेंगे जो कि हमने एक कप इस्तेमाल किया है और साबिध हरा मसाला इसमें डाल देंगे तब इसको दुबारा से एक बर मिक्स करेंगे, यहां देखें, इस तरह मैं इसको मिक्स कर रही हूँ, और इसको थोड़ी देड़ तक मेडियम फ्लेम पर रखकर ही कुक करेंगे, देखें किस तरह एक कुक हो चुका है, अभी इस वक्त मैं आड़ करूँगी, इसमें पानी, और एक बर मिक्स कर दूँगे इसको, और ढकन ढकर इसको आँट नेट तक कुक करूँगी, हम ढकन निकाल कर चेट कर लेंगे, चिकन को ज्यादा कुक नहीं करेंगे, क्योंकि चिकन जल्दी गल जाता है, यहां देखें, हमने अच्छे से इसको कुक कर लिया है, चिकन के बाद यह चावल के साथ कुक होगा, तो यहां पर मैं आड़ कर रही हूं चावल, जो कि मैंने भीगा कर रखे थे, चावल इसमें डाल रही हूं, मिक्स करने के बाद इसमें मैं इस ग्लैस से चार ग्लैस जितना पानी आड़ कर रही हूं, क्यूंकि मैंने चावल को आदा गंटा पहले भीगा कर रखे थे यह बासमती राइस है तो मैं चार ग्लास पानी इसमें आड़ कर रही हूं आप अपने हिसाब से इसमें पानी अर्जिस करें तो पानी मैंने आड़ कर दिया है एक बार मैं इसको मिक्स कर दूंगी चिकन भी इसमें अच्छे से गल जाएगा अलड़ी कुख हो चुका है और जितना भी है वो भी अच्छे से कुख हो जाएगा हमें ओवर कुख नहीं करना है तो आप यह देहान रखे अभी मैं फ्लेम हाई कर दूंगी और इसका लिड धक कर इसको कुख होने दूंगी यहां देखे इसमें पानी कम हो चुका है तो अभी फ्लेम मैं मेडियम पर रख दूंगी तो फिट से हम medium flame रखकर इसको cook करेंगे ढखकर ढखकर यहां देखिए इसमें पानी कम हो चुका है यह 95% तक cook हो चुकी है तो इसमें हरा धनिया और मैं टमाटर के slices रख रही हूँ आप चाहे रखे या ना रखे तो इसमें fry की हुई onions डाल कर इसका lid लगा कर मैं इसको अब बिल्कुल low flame पर रखकर इसको दम दे रही हूँ यहां देखिए यह दम हो चुकी है और हमारा पुलाओ बनकर रड़ी है आपकी मर्जी है अगर आप टमाटर पसंद करते हैं तो दाले या बनना डाले तो हमारा बहुत ही मज़ेदार और जबरदस पुलाओ बनकर रड़ी है अभी हम इसको डिशाउट कर देंगे तो आज की यह रेस्पी हमारा जबरदस पुलाओ बनकर रड़ी है बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही आसाम प्रोसेस मैंने आपको दिखाया है आप इसको जरूर ट्राई करें मैं आज आपको एक तरीखा दिखा रही हूँ यह मेरे इंग्रेडियन्ट है यहाँ पर मैं 900 ग्रहूम जेतने मटन ले ली रहाँ अच्छे से वोश करकर इसको इसको पानी चान ली हूँ और यहाँ पर मैं ले ली हूँ 900 ग्राम जितने चांवल बासमती रैस और यहां पर सारे खड़े मसाले है यह शाही जीरा, इलाईची, दालचीनी और लॉंग तीन से चर लॉंग ले ली हूँ और यह साथी गरम मसाला है गरम मसाले का पॉर्डर और तीन बड़े चमच नमक और दो बड़े चमच अदर कलेसन का पेस्ट, दो टीस्पूंज इतनी हल्दी पॉर्डर, त्री टीस्पूंज इतना लाल मिर्ची पॉर्डर और यहां पर मैं गाजर ले ली हूँ और एक टमाटर चॉप कर ली हूँ और एक फुल कप दही इस्तेमाल कर ली हूँ दो बड़े प्याज ले ली हूँ और यहां पर हरा धन्या, हरी मिर्चे, पुधीना और हरा धन्या एक नीबू यह सारे हमारे तहरी बनाने के इंग्रीडियन्स है अब अगला प्रॉसेस क्या है मैं दिखाती हूँ एक प्रिशर कुकर ले लोंगे यहां पर इसमें मटन आड़ कर लोंगे प्यास थोड़ी सी आड़ कर लोंगे और सारे मसाले आड़ कर लोंगे मैं अब मैं अच्छा से इसको मिक्स कर लोंगी हाथ से यह देखिये अच्छा से मिक्स हो गया अभी इसमें दो ग्लास फुल पानी आड़ कर लोंगे दो ग्लास हो गया अभी दो बड़े टेबल स्पून जीतना मैं इसमें ऑईल भी आड़ कर लोंगे यह देखिये यहां पर मैं चम्मत से एक बर इसको इस तरह मिक्स कर लोंगी फिर लिड लगाकर इसकी प्यास पर रख दूंगी तीन से चौर वेजिल होने तक कुक करूंगी मैं यह देखिये कुक हो गया है बटन भी थोड़ा गल चुका है अब दही आड़ कर लोंगी वन कप इसके साथ साथ मैं गरम मसाला भी आड़ कर लोंगी एक बर मिक्स कर लोंगी इसको मैं चमत की मदद से और लिड लगाकर दो विजिल तक मैं कुक कर लोंगी इसको यह देखिये कुक हो गया अभी मैं लिमन जूस डाल दूंगी और फ्लेम आफ कर दूंगी नेक्स प्रोसस देखिये एक बड़ा सा पैन लेनी हुमें उसमें ऑईल आड़ कर ली और दो से तीन बड़े चमच असली घी आड़ कर ली में कर लोंगी इसके साथ मैं इसमें प्यास डाल दूंगी इसका थोड़ा कलर चेंज होने तक इसको मिक्स कर लोंगी फिर इसमें अध्रक लेसन का पेस्टाइट कर लोंगी इदेखिये अभी मैं इसमें अच्छा मिक्स कर लोंगी मेडियम फ्लेम पर रखकर इस तरह मिक्स कर लोंगी मैं जब तक कि अद्रगलेसन का color change नहीं हो जाता थोड़ा तो आप medium flame पर रखकर इस तरह ही चलाते रहिए दो से तीन मेट तक इस तरह ही रख दीजिए ये देखे color change हो गया अभी मैं इसमें गाजर एड़ कर लूँगी इसके साथ सारा हरा मसाला एड़ कर लूँगी में हरा धन्या पुधीना और हरी मिर्च तीन से चार हरी मिर्च ले लिए हूं मैं अब मैं इसको अच्छा से इस तरह मिक्स कर लूँगी अब इसको भी medium flame पर रखकर तीन से चार मिनिट तक इस तरह ही मैं पका लूँगी आप पांच मिनिट तक मीडियम फ्लेम पर रखकर पका लिजिए अभी मैं इसमें टमाटा राइट कर लूँगी और इसको भी अच्छे से एक बर मिक्स कर लूँगी पिर मैं दो-तीन मिनिट इसको इस तरह चला लूँगी यह देखें मीडियम फ्लेम पर रखका है अभी नेक्स्ट मैं क्या करूंगी यह सारा अच्छे से पक चुका है यह देखें अब नेक्स्ट प्रोसेस यहाँ पर मैं वन लीटर एक लीटर पानी ले ली हूँ वो इसमें आड़ करूंगी सारा यह देखें फिर नमक भी डालकर इसको इसमें उबाल आने तक ड़कन ड़क कर रख दूँगी मैं इस तरह यह देखें उबाल आरा अभी मैं ड़कन हटाकर इसमें चांवल डालूंगी जो हमने भीगाए थे एक बर मिक्स कर लोंगे फिर इसकी लिए लगाकर मैं रख दूँगी इस तरह फुल फ्लेम पर रखें आप यह देखें पानी सारा अबजोर हो चुका है और चांवल भी आदब पक चुका है अब निक्स प्रोसेस क्या करेंगे जो मतन है हमारा वो हम इसमें आड़ कर देंगे इसमें भी थोड़ा पानी होता है तो जब चांवल में पानी डालते हैं तो आप देखकर डालिए अब इस तरह अच्छे से मिक्स कर लूँगी फिर कम फ्लेम पर रखकर इस तरह सीम पर रखकर बिल्कुल डखकर डखकर 20 मिनिट तक इस तरह ही में पकने के लिए इसको रख बिल्कुल सिंपर रखिए यह देखिए 20 मिनिट हो गए यह देखिए रडी है हमारी मटन तहारी यह देखिए फ्रेंस रडी हो गई मटन तहारी बहुत ही आसान है मटन तहारी बनाने के बहुत सारे तरी है उसमें से एक तरी इसको पुली होरा भी कहते हैं तो यह रेस्पी किस तरह बनाते हैं आज हम देखेंगे वीडियो पूरा देखिएगा अगर आपको पसंद आया हो तो इसको जरूर शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें इसके लिए हमने ले लिए हैं यहां पर एक दीस पूझ इतनी राई दाना और थोड़ा सा नमक, तीन लार सुके मिर्च हमने ले लिए हैं थोड़ी सी तूवर दाल और थोड़ी सी मून की दल, साधी हाफ दीस पूझ इतनी हल्दी का पॉडर हमने इस्तेमाल किया है यहां पर हमने ले लिए हरी मिर्च 3-4 और थोड़ा सा हरा धन्या, कड़ी पता और एक नीमू का इस्तेमाल हमने किया है यहां पर हमने चामवल ले लिए है जो हमने इसको कुक कर लिया है इसमें हम निमू का रस दालेंगे जो हमने इसकोause कर लिया था इसमें दाल कर हम इसको mix कर लेंगे का अब जब चांवल कुक करते हैं तो देखकर कुक की जगा ज़्यादा नरम कुक नहीं करना है हमें वन्हा उतना टेस्टी नहीं बनेगा हमारा लेमन राइस अब इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे इसके बाद इसको साइड में रख देंगे यहां पर हमने ले लिया है एक पैन, इसमें हम दालेंगे गरीब चार टेबल स्पुन जीतना तेल तेल गरम होनी के बाद हम इसमें दालेंगे राई दाना और इसमें दालेंगे तूर दाल और मुन की दाल देर मेर्ट तक इसको थोड़ा सा फ्राइ कर लेंगे अब इसमें हम डालेंगे कड़ी पत्ते, सुके लाल मिर्च और साथ हम यहां पर दालेंगे हरी मिर्च और हरा धनिया, नमक और थोड़ी सी हल्दी अब इन सब चीजों को एक से देर मेर्ट तक थोड़ा सा हम इसी तारफ फ्राइ कर लेंगे अभी यह हो चुके है तो हम फ्लेम आउफ कर देंगे चावा ले लेंगे जो हमने लेमन जूस मिक्स किया था, तो इसमें हम यह सब कुछ आड़ कर देंगे आड़ करने के बाद अब इसको अराम से हम मिक्स कर लेंगे ताकि चावाल हमारे ना तूटे इसी तरह हम मिक्स करते रहेंगे इसको आप अगर आपके चावाल बस जाते हैं तो आप उसको इस तरह भी यूस कर सकते हैं लेमन राइस बनाकर बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है उसका भी और हमने इसमें लेमन डाला है तो यह बहुत देर तक चावाल अच्छे रहेंगे खराब नहीं हो जाएंगे जल्दी तो आप इसको इस तरह भी बनाकर कहीं भी लेकर जा सकती यानि की सफर में इसको यूस कर सकते हैं आप लोग और बस दस्नेट में ही यह बन जाता है यह देखें यहाँ पर रडी हो गए हमारे लेमन रैस हम इसको एक सर्विंग बॉल में निकाल लेंगे यह देखें यहाँ पर हमने निकाल लिया है तो बिल्कुल जल्दी जटपट से बन जाते हैं चावाल आज की यह रेसिपी आपको पसंद आई हो तो जरूर मुझे कमेंट करकर बताएं रेसिपी मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूँ सोया चंक्स पुलाव बहुती तेस्टी और यम्मी पुलाव है यह तो आज मैं आपसे यह रेसिपी शेयर कर रही हूँ इस रेसिपी का पूरा वीडियो देखेगा अगर आपको रेसिपी पसंद आती हो तो अपने फ्रेंज के साथ इसको जरूर शेयर करें सोया चंक्स पुलाव बनाने के लिए हमने यहाँ पर वन कप सोया चंक्स ले लिए है और देड कप जितने चावल मैंने यहाँ पर ले लिए है मैंने इसको भीगा कर रखा है साथी यहाँ पर मैंने हरा मसाला यानि की हरा धनिया, थोड़ा सा पुधीना और दो हरी मिच्च ले लिए है एक कप टमाटर, एक कप प्यास half cup जितने मैंने गाजर ले लिये है one tablespoon जितना अधरक लेसन का पेज नमक हस बेजरुरत और लाल मिर्ची और हल्दी one teaspoon जितना मैं इस्तिमाल कर रही हूँ साथी half cup जितना मैं दहीं का इस्तिमाल कर रही हूँ थोड़े से आलू मैंने ले लिये और green beans half cup जितने मैं इस्तिमाल कर रही हूँ और साबित गरम मसाला मैंने ले लिया है इसमें एक bay leaves और थोड़ा शाही जीरा जीरा ले लिया है और पठा यानि की दालचीनी थोड़े से लॉंग और तीन इलाइची मैंने ले लिये है और यह हमारे पुलाव बनाने के इंग्रिडियन्स है यहाँ पर एक कब मैं सोया चंक्स का इस्तिमाल कर रही हूँ एक बॉल ले लेंगे हम इसमें हम दालेंगे गरम किया हुआ पानी हौट वाटर है गरम पानी है यह और इसमें थोड़ा सा नमक हम दाल देंगे इसके बाद हम इसमें डाल देंगे सोया चंक्स ताकि यह इसमें अच्छे से भीग जाए यह नरम हो जाएंगे इसको कम से कम पंदरम निट तक मैं इसी तरह रखतूंगे इसके बाद यहाँ पर इस कबसे में देर कब जितना बासमती राइस इसको अच्छे से वाश कर लूँगी यहाँ देखे मैंने इसको वाश करकर अच्छे से भीगा लिया है तो इसको भी मैं 20 मिनिट तक भीगा कर रखूंगी और यहाँ देखे यह सोया चंग्स अच्छे से भीग चुके हैं तो इसका पानी इस तरह स्क्वीज करें और इसको निकाल ले पानी में से अब यह जो सोया चंग्स है इसको हम मैरिनेट कर लेंगे इसके अंदर दालेंगे हम दही और थोड़ा सा अद्रक लेशन का पेस्ट लाल मिर्शी पॉडर और थोड़ी सी हल्दी थोड़ा सा नमक भी इसमें हम डाल लेंगे और इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे 20 मिनिट तक इसी तरह हम मैरिनेट करकर इसको रख देंगे साइट में यहां पर हम लेंगे एक प्रिशर कुकर इसमें हम डालेंगे एक जितना आईल और साथी दो बड़े चमत जितना असली घी हम डालेंगे अब यह गरम होने के बाद हम इसमें आड़ करेंगे हमारे साबित मसाले मसाले थोड़ा सा रोस्ट होने के बाद इसमें हम डालेंगे चौप की हुई प्याज मिक्स कर लेंगे इसको थोड़ी सी स्मेल जाने तक इसी तरह इसको भी फ्राइ कर लेंगे इसमें आब आड़ करेंगे वेजिटेबल्स आलू गाजर अब इन सब चीजों को इसी तरह थोड़ी देर तक हम कुक कर लेंगे नेक्स्ट मैं आड़ करूंगे ग्रीन बीन्स ग्रीन बीन्स आड़ करने के बाद एक बर इसको मिक्स कर लेंगे और फिर इसमें हम दालेंगे अद्रग लेसन का पेस्ट वन टेबल स्पून अब अद्रग लेसन के स्मेल जाने तक हम फ्राइ कर लिए इसके बाद हम इसमें आड़ कर रहें एक कप जितने टमाटर इसको भी थोड़ी देर फ्राई होने देंगे इसके बाद इसमें आड़ करेंगे मसाले लाल मिर्ची का पॉडर हल्दी पॉडर नमक इस सब चीज़ों को एक बार फिर से मिक्स कर लेंगे अब इसमें दालेंगे हरा मसाला, दो हरी मिर्च, थोड़ा सा हरा धनिया और थोड़ा सा पुधीना इसके बाद इसमें हम आड़ करेंगे हमारे सोया चंक्स जो हम मैरिनेट करकर रखे थे इसको पांच मिनेट तक हम मिक्स करकर कुक कर लेंगे पहले आपको नहीं बताया था यहाँ पर मैंने वन टी स्पून जितना गरम मसाला पौडर और वन टी स्पून जितना जीरा और धनिये का पौडर अब सोया चंक्स यहाँ पर अच्छे से कुक हो चुके है इसमें आड़ करेंगे हम सोक क्यों है बास्मती राइस अब इसको एक बार मिक्स कर लेंगे अगर आप चाहते हो तो इसमें दूसरे और भी वेजेटेबल साप आड़ कर सकते हैं अब इसमें आड़ करेंगे हम पानी मैंने देड़ कब जितने चावल लिये है तो मैं डाई कब जितना पानी इस्तिमाल कर रही हूँ आप अपने हिसाब से अज्जेस कीजिएगा पानी इसके बाद इसका धकन लगा देंगे और दो विजिल आने तक इसको कुप कर लेंगे हम लो टू मीडियम फ्लेम पर और यहाँ पर देखिए दो विजिल हो चुके हैं तो हमारा सोया चंक्स पुलाव बनकर रड़ी है अब हम इसको एक सर्विंग प्लेक में निकालेंगे इसको आप राइदे के साथ सर्व कर सकते हैं गर्म गरम सोया चंक्स पुलाव बनकर रड़ी है आप इसको गरम सर्व करें तो बहुत ही तेस्टी रहेगा थोड़े से हरे धनी के साथ मैं इसको गार्निश कर रही हूँ बहुत ही सिंपल और इजी प्रोसेस है सोया चंक्स बनाने का और यह रेसिपी भी बहुत ही मज़ेदार बनती है तो आप इस रेसिपी को जरूर ट्राइ करें तो आज की यह रेसिपी सोया चंक्स आपको किस तरह लगी है मुझे कमेंट करकर आप मुझे जरूर बताए अगर आपको पसंद आई हो तो अपने फ्रेसिपी के साथ जरूर शेयर करें और मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें राज़ मा राइस बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हल्ली भी है और इसको बनाना बहुत ही आसान भी है तो इस recipe को किस तरह बनाते हैं उसके लिए आप मेरा इस recipe का पूरा वीडियो देखेगा पसंद आया हो तो अपने friends के साथ जारूर शेयर करें इसको बनाने के लिए सबसे पहले हम यहां पर ले लिए हैं बारी कटी हुई प्यास जो मैंने slices में इसको काट लिया है और साथी हरा मसाले में हमने यहां पर ले लिया है एक बड़ा नीमबू और थोड़ा सा पुधीना और थोड़ा सा हरा धनिया और तीन हरी मिट्च का इस्तेमाल में कर रहे हूँ और साथी सूखे मसाले यहां पर मैंने दे टेबल स्पून जितना अद्रिक और लेसन का पेस्ट वण टीस्पून गरम मसाला वण टीस्पून लाल मिट्ची पॉडर वण टीस्पून हल्दी पॉडर और नमक हस बज़ूरत में इस्तेमाल करूंगे दो बड़े टमाटर मैंने ले लिए है सूके खड़े मसालों में मैंने इस्तिमाल किया है दो इलाइची और थोड़ा सा दालचीनी शाही जीरा, दो से तीन लॉंग, काली मिर्ची और एक स्टार का इस्तिमाल किया है और यहां पर मैंने बास्मती राइस ले लिए है वन कब जीतना इसको अच्छे से वाश करकर बीगा लिया है साथ ही यहां पर राज्मा है जो कि मैंने इसको बॉयल किया है आप यहां पर देख सकते हैं इसको बॉयल करने का प्रोसेस मैं आपको दिखाऊँगी तो यहां पर सबसे पहले हमने एक प्रशा कूकल ले लिया है इसमें हमने डाला है राजमा और साथी पानी एक ग्लैस जितना इसको मैंने पहले से ही रात में भीगा कर रखा था यहां पर आप देख सकते हैं दो वेजिल के बाद यह इस तरह कुछ हो जाएगा मैं आपको दिखाऊंगे यह देखे इस तरह नरम हो जाएगा यह और यहां पर एक दूसरा हम बॉल ले लेंगे इसमें एक करेंगे असली देशी घी दो टेबल स्पून जितना आप स्किप भी कर सकते हैं लेकिन यह घी डालने से इसका अच्छा टेस्ट आता है इसके बाद इसमें हम डालेंगे ऑईल गरम होने के बाद इसमें आड़ करेंगे सुके मसाले दालचीनी या पट्था भी आप कह सकते हैं इसको और हरी इलाइची एक स्टार में इसमें डाल रहे हूँ और शाहिजीरा लॉंग और साबित काली मिर्ची यह थोड़ी देर हम इसको फ्राइच कर लेंगे अ और यह फ्राइच के बाद इसमें हम आड़ करेंगे अमारी जू प्याज है इसको अड़ कर देंगे और इसे अच्ही तरह से मिक्स कर लेंगे और इसको तोर इस तरह नो फ्राइ करते रहेंगे थोड़ा सब ब्राउनिश कलर आ जाने तक इसको फ्राइ करेंगे अब ये कुछ इस तरह इसका कलर आ गया है अब हम इसमें आड़ करेंगे अध्रक और लैसन का पेस्ट दे टेबल स्पून जितना में डाल रहे हूँ अब इन दोनों चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे और इसकी स्मेल जाने तक हम इसको तेज आँच पर इसी तरह भून लेंगे साथ में इसमें डालेंगे दोस्ते तीन हरी मिंच और थोड़ा सा मिंच यानि की पुदीना और मिक्स कर लेंगे इसके बाद इसमें हम एड़ करेंगे एक कब भर कर टमाटर जो की दो बड़े टमाटर मैंने इस्तेमाल की है और इसको अच्छे से मैंने चॉप कर लिया है और इसको भी हम मिक्स करेंगे और इसको कुक करेंगे जब तक कि यह सॉफ्ट नहीं हो जाते हम इसको इसी तरह कुक कर लेंगे और यहां पर आप देख सकते हैं यह अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं अब हम इसमें एक करेंगे सूखे मसाले जो की नमक हल्दी और लाल मिर्श नमक मैंने वान टी स्पुन इस्तिमाल किया है अब अपने टेस्क के मताओख आइग करें और गरयर अम वान टी स्पुन ही इस्तिमाल किया है अब ये मसाले डालने के वाद फिर से इसको मिक्स करें और अच्छे से भून ले अब यहां पर हम इसमें आड़ करेंगे राजमा जो की हमने बॉइल करकर रखा था अगर आपको राजमा की रेसिपी बनाना है तो राजमा को पहले हम रात में भीगा ले फिर इसको यूज करें अब हम इसमें आड़ करेंगे राजमा का पानी जो की हमने प्रशे को कर गया था राजमा को तो उसका पानी बचा हुआ था इसमें बहुत ही ज़्यादा प्रोटीन्स होते हैं तो इसलिए मैं इसमें एड़ कर रही हूँ यह एड़ करने से इसका टेस्ट भी बहुत ही बढ़िया आता है जो कि मैंने एक कप जितना पानी इसमें एड़ कर लिया है और थोड़ी देर तक पांच से चेमनेट तक मैं इसमें कूक कर लूँगे इसको और 5-6 मिनिट के पाद पानी भी इसमें थोड़ा सा कम हो चुका है और इसमें अब हम आड़ करेंगे सोक यह होए बासमती राइस इसको मिक्स कर लेंगे और इसमें डालेंगे आदा नीमू स्कुईस कर लेंगे और थोड़ा सा हरा धन्या एक दफ़ा इस तरह मिक्स कर लेंगे और इसमें हम आड़ करेंगे देड़ ग्लास जितना पानी क्योंकि मैंने बासमती राइस आदे घंटे तक भीगा कर रखा था तो इसलिए मैं देड़ ग्लास पानी इस्तेमाल कर रही हूँ यह एक कब चावल है तो एक बर इस तरह मिक्स कर लेंगे और इसकी लिड़ लगा कर आप इसको कुक होने देंगे फुल फ्लेम पर रखकर कुक करें अब हम डेस्टनेट के पार देखते हैं तो इसमें थोड़ा पानी कम हो रहा है तो आप अपनी फ्लेम मीडियम पर रखें और फिर इसको कुक होने दें अब फिर से हम इसको देखेंगे एक बार ये देखें पानी बिल्कुल कम हो चुका है बस थोड़ा सा है तो आप अपनी फ्लेम बिल्कुल कम पर रखें यानि कि सिम पर रख लें और इसको दम होने दें और यहां पर देखें हमारे राजमा राइस बनकर रड़ी है या राजमा पुलाव तो एक सर्विंग बॉल्ल में इसको निकालेंगे हम यह देखें हमारे राजमा पुलाव बनकर रड़ी है आप इसको ग्रेवी या राईटा psicotay लिक बाका कर सकते हैं आप इसको गरम-गरम सर्फ करें, बहुत ही हेल्दी भी है, बहुत ही मजीका लगेगा आपको, जरूर ट्रॉइ करें, राजमा पुलाओ बनाकर, अगर मेरे मंदी, ये बहुत ही फेमस अरेबियन डिश है, इसको बनाने का तरीखा, आज मैं आपको दिखाऊंगी, मंदी बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर स्पाइस पॉडल प्रिपेर करेंगे, उसके लिए हमने तू टीस्पून जितनी काली मिर्ची ले लिए है साबित, वन टेबल स्पून धनिया, और वन टीस्पून सीरा, वन टीस्पून सोंफ, मैंने ले लिया है, और पांक से अच्छे इलाइची, चार से पंच लॉंग, तीन दालचीनी के पीसे मैंने ले लिया इस तरह, और एक बड़ी इलाइची, और छोटा सा जैफल का पीस ले ली हूँ, यानि नटमक ले रही हूँ मैं, इस सारे मंदी के मसाले हैं, इस सारे मसालों को मैं ड्राइ रोस्ट कर लूँगी, यानि अच्छे से भून लूँगी और ब्लेंड कर लूँगी, यहां पर मैंने एक किलो जितना चिकन ले लिया है, और अच्छे से इस तरह मैंने कटमक्स इसमें लगा दिये है, आपको पहले मैं टू से दिखाऊंगी, यहां पर पहले मैं चिकन के यहाँ देखी यहाँ पर चिकन के लिए हमने ले लिया है जो हमने मісाला लेलिया था इसको अच्य से मैंने इस तरह ब्लेंड कर लिया और वैंगल ले लिया और वनिगल ले फिर मैंने एक कब जितनी प्यास ले ली है और तीन हरी मिर्च मैंने ले लिए चार लॉंग और और दो से तिन दालचीनी के पीसेस मैंने ले ली है और दो टेबल स्पून जितना मैं अद्रकलेसन का पेस्ट भी इस्तिमाल करूंगी और सैफरान भी इस्तिमाल करूंगी यहां पर मैंने चावल सा सो ग्राम ले लिए है और इसको मैंने एक घंडे तक भीगाने के लिए रख दिया है आप पानी तीन गुना इसमें जैदा दाले ताकि चावल अच्छे से भीग जाए यह हमारे चावल बनाने के इंग्रीडियन्स है अभी नेक्स प्रोसेस यहां पर चिकन का मैरिनेशन प्रोसेस में स्टार्ट कर रही हूँ अध्रग लेसन का पेस्ट देड़ टीस्पून मैंने ले लिया और तू टेबल स्पून जितना मैं स्पाइस पॉडर जो मैंने प्रिपेर किया था वो इसमें दाल दूँगी और वन टेबल स्पून जितना वेनिगर दाल दूँगी और वन टेबल स्पून ऑलिफ ऑईल किस तरह मिक्स करने के बाद मसाला मिक्स हो गया है अभी मैं चिकन की पीस लेकर उसको अच्छे से मैरिनेट करूंगे इस तरह जहां पर हमने कट मक्स लगए वहां पर भी अच्छे से मसाला लगाईए ताकि मसाला अंदर तक एंडर हो सके इस तरह ही मैं सारे पीसिस को मैरिनेट कर दूँगी यह देखिए इस तरह मैंने कर दिये अभी इसको एक से दो घंटे में रख दूँगी मैरिनेट करने के बाद कम से कम देड़ घंटा तो इसको मैरिनेट करकर रखना चाहिए इसके बाद नेक्स प्रॉसेस एक मैंने बगोना ले लिया है उसमें मैं चार ग्लास जितना पानी आड़ करूंगी हम पहले चिकन को स्टीम करेंगे यह देखें मैंने चार ग्लास पानी इसमें आड़ कर लिया है अभी आपके पास स्टीमर है तो आप स्टीमर इसमें रख दीजे या फिर इस तरह की कोई भी चीज आप रख सकते हैं तो मैं इसमें इस तरह चिकन के पीसे आड़ कर दूँगी इसको हमने स्टीम करना है 25 मिनिट तक या आदे घंटे तक आप धकन धकर मीडियम फ्लेम पर पकाएं इसको ताकि चिकन अच्छे से गल जाएं यह देखिए अभी मैं पीसेस को टर्न करूंगी एक तरफ यह पक चुके है तो मैं दूसरी तरफ इसको टर्न कर दूँगी देखिए इस तरह मैंने इसको टर्न कर दिया अभी मैं फिर 15 मिनिट तक पका दी हूं यहां पर देखिए चिकन अच्छे से गल चुका है अभी मैं फ्लेम आफ कर दूँगी और यहां देखिए हमने चार ग्लास पानी डाला था तो यह दो ग्लासी हो गया है तो इसको साइड में करेंगे नेक्स प्रोसेस एक पैन लेकर हमने इसमें तेल डाला है जो चिकन को हमने स्टीम किया था वो अल्डरी गल चुका है तो बस हम उपर से इसको फ्राई कर लेंगे इस तरह तेज आँच पर रखकर हम फुल फ्लेम पर रखकर इसको फ्राई करेंगे क्योंकि चिकन अंदर से गल चुका है बस कलर चेंज होने तक फुल फ्लेम पर हम इसको फ्राई कर लेंगे यह देखिए यह अच्छे से फ्राई हो चुके है अभी मैं फ्लेम आफ कर दूँगी और इसको निकाल लूँगी इसके बाद मैं अगला प्रॉसेस आपको दिखाऊंगी यहां देखिए एक बगोना मैंने ले लिया है एक कब जितना मैंने ओईल आड किया है इसमें लॉंग और डालचीनी के पीसेस मैंने डाल दिये है साथी जो प्यास हमने काट कर रखी थी वो भी मैंने इसमें आड कर ली है अब इसको थोड़ी दे फ्राइ कर लूँगी यहां देखिए प्यास का कलर चेंज हो रहा है यहां पर मैं थोड़े से टमाटर डाल रही हूं यह ऑप्शनल है आप चाहे तो इसको स्कीप भी कर सकते हैं में अछए से इन सबको मिक्स कर लूँगी मिटा दो डिल तेल सपौंज इतना अद्रग लेस्तन का पेश्ट दाल्की में और इसको मिक्स कर लूँगी इसके बाद इसमें 2-3 हरी मिर्चे दाल लोगी यह आदालकर भी अच्छे से मिक्स कर लूँगी यहां देखिए यह स्टॉक है जो चिकन हम निकलाए थे उसका पानी है यह दो ग्लास है तो मैं इसमें दाल दूँगी इसी ग्लास से मैंने दो ग्लास चैंवल ले लिये थे तो मैं चार ग्लास पानी इसमें आड़ कर लूँगी यह दो ग्लास का स्टॉक है और दो ग्लास में में पानी आड़ कर लूंगी यहां देखिए दो गलस में पानी आड़ कर रही हूं पानी डलने के बाद एक बर मिक्स कर लूँगी जो मैंने सपाइस पॉडर बनाया था मसाला बचाकर जो मैंने रखा था वो अब मैं इसमें अड़ कर लूँगी उसके बाद इसमें अच्छे से उबाल आ रहा है अभी मैं चावल भी इसमें डाल दूँगी ये देखिए मैंने चावल डाल दिया है तो एक बर मिक्स कर लूँगी आप नमक इसमें अपने हिसाब से डालिएगा और ढकन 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 इसको पटने दीजिए ये देखिए चावल में पानी तक्रीबन हो गया है अभी हम दम पर रख देंगे इसको बिल्कुल सिम पर रख कर अभी देखिए चावल डड़ी हो गए हमारे ये देखिए कितना खिला खिला बना है चावल तो अभी निक्स प्रोसेस हम शुरू करते हैं निक्स प्रोसेस हम क्या करेंगे चावल तो हो गए है हमने फ्लेम आफ कर दिया है अभी हम इसमें जो हमारे फ्राइ कियो है चिकन के पीसेस है उसको इस तरह इसमें रख देंगे हम इस तरह चिकन के पीसस रखने के बाद बीच में एक बॉल रख देंगे हम और छोटा सा कोल सा लेंगे उसको गरम कर देंगे और फिर हम इसमें डख देंगे इसको अब हम इसमें टूटी स्पुन जितना तेल डालेंगे उपर से तेल डालने से इस तरह स्मोक आने लगता है तो इस से ही बहुत ही मज़ेतार बनती है मंदी जब स्मोक आने लगा तो अब साथ ही धकन धक दीजिए तक ही सारा स्मोकी फ्लेवर हमारे खाने और जो चिकन है उसमें जाए आप साथ से आट मिने तक इस तरह ही ढखकर इसको बना दीजिए उसके बाद ये देखे रडी हो गई हमारी मंदी चिकन मंदी मैं आपको सर्विंग बॉल में निकाल कर दिखाऊंगी ये देखिए यहां देखें मैं थोड़πे से इसको गर्निश करूंगी बादम मैं और जो किस्मिस हम WiFi कर लिया था ौर इस पर दाल दूँगी इस इन देखें मैं इस तरह कर दिया और यहां पर मैं हम रखोंगी चट्मी और थोड़े से प्याज बस हो गई यह दिखिए कितना जबरदस बन गई है हमारी चिकन मंदी तो मैंने मंदी चटनी की भी रेसिपी दाल कर रखी है चैनल पर आप जाकर देख सकते हैं उसे किस तरह बनाना है तो आप लोग ज़रूर ट्राइ करें चिकन मंदी रेसिपी को साथ में यहां पर एक कब जितना टामाटर और एक कब भरकत अन्यन समें लिए है यानि की प्यास यहां पर हमने वेजिस लिए है इसमें हमने गोबी शिमला मिर्च और गाजा लेकर इसको बारिक बारिक हमने कट किया है और साथ में हरा धनिया हरी मिर्च और बिल्कुल दो टेबल स्पून जीतना फिर्म वैनिगर इहिए पर हमने एक बॉल ले लिया है इसमें दो टेबल स्पून जीतना ओईल मैंने डाला है इसको इस तरह इसमें पहलाएंगे इसके दालेंगे बीट किया हुआ एग और इसको अंडे को कुख होने देंगे एक साइट अब हम इसको नीचे से कुख होने देंगे उसके बाद हम इस तरह इसको फोल्ड कर लेंगे और छोटे-छोटे पीसेस में मिक्स करेंगे इसको जब यह अच्छी दरा से कुख हो जाएगा तो हम इसको एक प्लेट में निकालेंगे इसके बाद फिर से हम यहाँ पर दो से तीन टेबल स्पून ओईल डाला है और इसमें डालेंगे सारे वेजी सबसे पहले गाजर, शिमला मिर्च और गोबी हम डालेंगे बन को भी हमने इस्तिमाल की है यानि की कैबेज अब यह सारे वेजी सको हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और फ्राई करेंगे फुल फ्लेम पर तीन निट तक ही इसको फ्राई करेंगे यहां देखिए यह आची तरह से फृभष हो चुकी है अब हम इसको निकालेंगे यह देखिए नेक्स्ट हम सेम बाउल में डालेंगे ओईल हाफ गभ जितना ओईल और इसमें डालेंगे अनियंड जो स्लाइस किवे है अनियंड से इसको डाल देंगे इसको अच्छी तरह से हम फ्राइ करेंगे फ्राइ हो चुका है अब इसमें हम डालेंगे खीमा, मिंस्र मटन और इसको ढखकर ढखकर हम ऑईल में ही अच्छी तरह से कुकोने देंगे यानि कि भून लेंगे हमने खीमे को अच्छी तरह से भून लिया है अब हम इसमें आड़ करेंगे काली मिर्ची, साबित काली मिर्ची के दाने, चार से पांच इस्तेमाल की है, और दे टेबल स्पून जितना अद्रोक और लेसन का पेस्ट, अद्रोक और लेसन का पेस्ट डालने के बाद भी हम इसको अची तरह से भून लेंगे, और इसमें बून करेंगे और भून लेंगे ये अचित अरीं हो चुका है इसमें हम एक करेंगे टमाट करेंगे और हरीमिर्ज रिए रिए अब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे एक बीना कोई पानी करेंता के इसी तरह हम कुक anál Champ करेंगे सको टमाटर तक हम इसी तरह इसको भूनेंगे और जब टमाटर साफ हो जाएंगे इसमें हम एड़ करेंगे हाफ टेबल स्पून धन्या पॉडर और तू टीस्पून जितना जीरा पॉडर हम इसमें लास में डालेंगे हरा धनिया और बिल्कुल थोड़ा सा पुधीना या पुधीना स्किप भी कर सकते हैं उसके बाद यहाँ पर हमने सोया सॉस डाला है इसमें टू टेबल स्पून और वेनिगर डालेंगे हम वन टेबल स्पून अब इन सारे चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे मिक्स करने के बाद जो हमारे फ्राइ किये हुए वेजीस है इसको हम इसमें डाल देंगे पहले इस तरह यहाँ पर हम सारे वेजीस डाल कर इसको एक पर मिक्स करेंगे उसके बाद हम जो कुक्र राइज है इसमें एड़ कर देंगे इसको और यह एड़ करने के बाद इसको भी अच्छी तरह से हम मिक्स करेंगे तो इसको बिल्कुल अच्छी तरह से सारे वेजीटेबल सब जो भी हमने फ्राइज किया है डालकर मिक्स करें यहां देखी मैं इस तरह इसको मिक्स करी हूँ और चांवल जो है यह भी हमारे बिल्कुल खड़े है इसको जो कुकुर राइस है इसको ज़्यादा नहीं किया हुआ है। इसको भी हमने ऐड़ किया है दुवारा से हलके से इसको मिक्स कर दें बस। रड़ी हो गया हमारा खीमा फ्राइट राइस इस को एक सर्विंग बॉल में हम निकालेंगे। तो फ्रेंट्स ये देखिए हमारा मज़ेदार खीमा फ्राइड राइज बनकर रड़ी है कभी डिफरेंट भी ट्राइज करें आज हमने खीमे के साथ फ्राइज बनाया है बहुत ही मज़ेका बना है जरूर अपने घरों में इसको ट्राइज करें और मुझे कमेंट करकर बता किस तरह लगी है रे शैर कर र्यों मिर्शुों का सॉरां किस टरह हम बनाते हैं इसके लिए आप मेरे इस रेसिपी का पूरा वीडियो देक् επιराख कको अगर 표현 हो अगर आप नहीं प्ट टीस्पून इस्तेमाल करेंगे और G guaranteed était Australia Australia गिएरी एक hazard भी और Weidya इन रहाए तीस्पून इस देल करेंगे और जीड़ी टेबिल स्पून अर्जीरा इसको स्क्षाया इसकोड़ कॉपने पाउडर मैंने développement ले लिए और यहां पर कसूरी मेथी, मेथी दाना और कलॉंजी और यहां पर मैं बड़ी मिर्च इस्तेमाल कर रही हूं क्योंकि मिर्च का सालन है इसमें मिर्च नहीं होती है जादा ठीकी नहीं होती है और साथी टमाटर का भी इस्तेवाल कर रही हूं और साथी यहां पर मैंने एक बॉल में इमली भीगा ली है गरम पानी में अच्छे से दोकर इसको गरम पानी में भीगा लीजिए सबसे पहले यहां पर हमने पैन ले लिया है इसको गरम कर लेंगे और इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून जितना धन्या और फिर इसमें ही डालेंगे एक टेबल स्पून जीरा और साथी इसमें डालेंगे कलाउंजी थोड़ी बचा कर रख लेंगे हम और मेथी दाना भी इसमें डाल देंगे हाफ टी स्पून जितना अब इन सब चीजों को हम ड्राइ रोस्ट कर लेंगे यानि कि भून लेंगे यहां देखिए यह अच्छे से हमने भून लिया है अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे उसके बाद हम इसमें डालेंगे मूंफली इसको भी अच्छे से भून लेंगे भूनने के बाद इसका हम छिलका निकाल लेंगे ये भी अच्छे से भून चुकी है तो हम इसको भी प्लेट में इस तरह निकाल लेंगे इसके बाद इसमें डालेंगे कोकनिट पाउडर या आप बड़ा खोप्रा भी ले सकते हैं जो रौन वाला होता है वो मेरे पास ये है तो मैं इसका स्तमाल कर रही हूँ इसको भी लाइट ब्राउन कलर हम भून लेंगे और प्लेट में निकाल लेंगे तो इसी तरह हमने सारे चीज़े भून लिए है यहां पर मैंने एक टेबल स्पून जितना तेल डाला है यहां पर इसके बाद मैं इसमें तिल डाल रही हूँ तेल मैंने इसलिए डाला है कि भूनते वक्त तिल ना उचले इसलिए मैंने तेल का स्तमाल किया है अब इसमें मैं प्यास भी इसमें ही एट करूंगी इन दोनों चीज़ों को भून लोगी थोड़ा सा प्यास का कलर चेंज होने तक हम इसको भून लेंगे अब नेक्स्ट जो ब्लेंडर है मिकसर जार वो ले लेंगे मुंफली जो हमने इसका छिलका निकाल लिया है इसको इसमें डाल देंगे और साथी जो हमने भूना हुआ मसाला है जो भी वो सारा हम इसमें डालकर अच्छे से इसको ब्लेंड कर लेंगे इसमें ब्लेंड करते वक्त हम डालेंगे कसूरी मेती वान डेबल स्पून जितनी यहां देखे इस तरह हमने इसको ब्लेंड कर लिया है अब एक ब्लेंड करें पाद इसमें हम डालेंगे 1 टेबल स्पून जितनी हलदी और इस तरह हमने फाइन पेज बना लिया है इसका जो चोटे ग्रीन चिली आरी मिर्ची हमने ले लिए थे उसको भी कि तरह मैंने प्रुश कर लिया हूँ अभर हमें पर जो बड़ीवाली मिट्शी है अब इसका हमने क्या करना है इसको अच्छे से वखार करना है ते पर TIM्हेंद आद करना है ईसके बाद इसका जो उपर का पाथ है इतना इतना पाथ हम निकाल लेंगे पूरा नहीं निकाल ला है उपर का थोड़ा हिस्सा इसका निकाल लेंगे और इसको इस तरह बीच में हम इस तरह कट करेंगे यह ज्यादा मिर्च नहीं होता है इसमें ठीक ही नहीं होती है तो सारे इसी तरह हम कट मक्स करकर साइड में रख देंगे यह देखिए इसी तरह कट मक्स लगाते हुए रखतेंगे साथ में मैंने दो बड़े टमाटर भी चौप कर लिए एक टमाटर में मैंने चार पीसे किये हैं ज्यादा बारिक नहीं काटना है हमें निक्स प्रोसेस हम इसमें डालेंगे इसमें डालेंगे औो टीन बड़े कप जितना ओइल मैंने इसमें डाला है उसके बाद इसमें हम मिर्चे जो है उसको पहले फ्राई कर लेंगे मीडियम फ्लेम पर रखके एक से दो मिनेट के लिए फ्राई करेंगें ज्यादा फ्राई नहीं करना है बस थोड़ा ही हलके से हम इसको फ्राई करकर इसको निकाल लेंगे यह दिखिए यह फ्राई हो चुके है अभी मैं इसको निकाल रही हूँ निकालने के बाद सेम ओईल में मैं वन टी स्पून जीरा डाल रही हूँ और वन टी स्पून राई दाना थोड़ी धेर इसको फ्राई करेंगे अब इसमें है दालेंगे हम करी पता इसको भी थोड़ी धेर फ्राई करेंगे और उसके बाद इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून जितना अद्रक और लेसन का पेस्ट इसकी स्मेल जाने तक इसको अच्छे से भून लेंगे अद्रक लेसन को भूनने के बाद हम डालेंगे जो हमने पेस्ट बनाया है मसालों का वो डाल देंगे और इसको तेज आँच पे रखकर अच्छे से भून लेंगे यहां पर हमने इसमें पानी नहीं एड्ट किया है बस मसाले को यह अच्छे से भून लेंगे और साथी इसमें नमक में डाल रहे हूं वान टी स्पून आप अपने हिसाब से डाले इसको अच्छी तरह से आप भूनते रहे और क्रश की हुई हरी मिर्च भी मैं एड्ट कर रहे हूं यहां पर एड्ट करने के बाद मिक्स करें और मीडियों फ्लेंबर रहकर ढखकर कुक करें यहां देखिए हमने इसको 5-6 मिनिट कुक कर लिया है तो मसाला है अच्छे से कुक हो चुका है अब इसमें मैं एड्ट करूंगी पानी जो की हमने पानी इसमें नहीं डाला है तो जो ब्लेंडर है उसमें मसाला था तो उसी का पानी मैंने इसमें डाल दिया है अब इन सब चीजों को मिक्स कर दीजिए और धकन धकर इसको लो फ्लेम पर रखकर 8 मिनिट तक कुक करें उसके बाद इसमें आड़ करें टमाटर टमाटर ज्यादा बारिक नहीं काटना है बस एक टमाटर में 4 पीसे समें बनाना है टमाटर दालने के बाद एक बार मिक्स करें और यहां देखिए टमाटर थोड़ा कुक होने के बाद अब हम इसमें आड़ करेंगे इमली का पल्प या इमली का खटा जो कि हमने गाड़ा लेना है एक कप फुल मैंने इस्तेमाल किया है और इसको मिक्स कर दे और इसमें आड़ करें थोड़ा सा हरा धनिया और कड़ी पता अब इसमें आड़ करेंगे हम मिर्ची जो हमने फ्राइ की हुई हरी मिर्च है उसको आड़ कर देंगे और लो फ्लेम पर रख देंगे दस मिनिट के लिए कुक होने के लिए आप देख सकते हैं किस तरह से आउल फ्लोट हो रहा है और हमारा जो सालन है यह भी अभी तकर रड़ कर देंगे और इसका फ्लेम आउफ कर देंगे यहां मैं आपको दिखा रही हूँ अभी यह रड़ी हो चुका है हमारा सालन अब हम एक सर्फिंग बॉल में इसको निकालेंगे तो इस तरह हमने इसमें निकाल लिया है यहां देखिए हमारा मिट्शियों का सालन मन कर रड़ी है तो आप लोग ज़रूर ड्राई करें इस तरह बनाकर अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करें हो तो प्लीज पहले मेरे चैनल को पिर मैं आप लोग मुझसे शे से खाते हैं यह हैदरबादी की फेमस डिश है बहुती मज़े की और रेशेदार बनी थी आज मैं आपको स्टेब बैस्टेब इसकी रेस्पी बताऊंगी वीडियो एंड तक जरूर देखिए चलिए स्टार्ट करते हैं यहां पर एक किलो जितना मैंने चिकन लेकर अच्छ दो बड़े टेबल स्पून जितना मैंने लिया है इसकी कौइंटिटी और यह दल्या है इसको भी मैंने भीगा कर रखा है खरीब दो गुंटों के लिए एक कब जितना मैंने ओर्ड लिया है हम ओर्ड कब भी यूज करेंगे और मसालों में मैंने अद्रक और लेसन का पेस्ट रिट टेबल स्पून लिया है लाल मिर्ची का पॉडर टू टेबल स्पून हल्दी पॉडर वान टेबल स्पून और नमक भी मैंने टू टेबल स्पू और ये जो पीस है ये जावित्री का है, दो इलाइची और दो दालचीनी मैं इस्तिमाल करें। साथी याँपर दो बड़े टेबल स्पून के खरीब मैं गरम मसाला पौडर इस्तिमाल करूंगी। हरे मसाले में सबसे पहले मैंने फ्रेश पुधीना लिया है। और हरा धन्या आंट से दस हरी मिच यूज करूंगी मैं और थोड़े हरी मिच लेकर मैं इसका पेस्ट बना लूँगी। बाहिके हम साबित इस्तिमाल करेंगे। ये देख सकते हैं आप ये हरी मिचों का पेस्ट है। और यहां पर तीन चोटे साइस के मैंने नीमू का इस्तिमाल किया है। और साथी फ्राइ क्यों ही ब्राउन आनियन्स ले लेंगे। एक बाल लेंगे। इसमें जो दल्या है वह एक अब जितना मैं इस्तिमाल करेंगे। यानि की खरीब तीन सो ग्राम का मैं इस्तिमाल करेंगे। इसको दोकर अच्छे से हम भीगाएंगे। दो गंटों के लिए। ये दल्या कोई भी सखत चीज आप भीगाकर रखें। उसके बाद इसको पकाएं तो बहुत ही मज़ेदार बनती है। ये जो ओर्स है इसको भी हमने पानी में भीगाया है। ये जल्दी ही गल जाते है। और नेक्स्ट जो हमने चिकन ले लिया है एक बॉल में इसमें हम डालेंगे तमाम मसाले। आप हमेशा हरीस बनाते हैं वक्त चिकन की क्वाइंटिटी जादा रखें और दल्या की क्वाइंटिटी कम रखें। यहां पर आप देख सकते हैं इसमें थाबित मसाले भी हम डाल रहेंगे और गरम मसाला पॉडर भी आइड़ करेंगे। यहां पर हमने एक किलो चिकन लिया है और तीन सो ग्राम के खरीब इसका डल्या लिया है। और डाल भी मैंने 100 ग्राम के खरीब इस्तिमाल की है सारे डाल मिक्स करकर पानी आट करने के बाद इसको चूले पे रख देंगे दूसरी तरफ एक प्रेशा कुकर ले लेंगे और इसमें डालेंगे जो हमने डाल बिगा कर रखी है और इसको 2-3 वैजिल आने तक कुक करेंगे दूसरी तरफ यहां देखे चिकन भी में रख दिया इसको भी 20-20 ने तो लगेंगे कुक होने में उसके बाद डाल यहां पर कुक हो चुकी है अच्छे से गल चुकी है इसको हम दाल घुटनी जो होती है इससे ही हम अच्छी तरह से घोट लेंगे ब्लेंडर में डाल कर अगर आप इसको ग्राइन करेंगे तो इसका जो जाइका है वो कम हो जाएगा तो आप इसी तरह इसको घोट ले और यहां देखे चिकन हमारा गल चुका है मैं आपको दिखाऊंगे यह देखिये चिकन गल चुका है अभी हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे इसमें से चिगन के पीसेस निकालेंगे और गोश और हड़ी को हम अलग कर देंगे यहाँ यह यखनी है इसको एक साइड में कर देंगे इसके बाद एक बॉल लेकर इसमें एक कब बड़ा कब भरकर मैंने आउयल इस्तेमाल किया है जिसमें मैं ऑनियन्स फ्राइ करी थी वही आउयल मैं इस्तेमाल कर रही हूँ और इसमें मैं डाल रही हूँ स्लाइस क्यों है अनियन जोटी ऑनियन लेकर इसको मैंने स्लाइस किया था और इसको थोड़ी दिर हम सौटे करेंगे इसका कलर चेंज होने के बाद इसमें मैं आड़ करूंगी अद्रक और लेसन का पेस्ट वन टेबल स्पून के खरीब इसकी कच्छी स्मेल जाने तक इसको भी हम सौटे करेंगे अब हम इसमें आड़ करेंगे यखनी एक जग मैंने इसमें डाला था पानी तो ये आदा जग हो गया है अभी मैं फिर से इसमें आड़ करूंगी पानी तकरीबन तीन से चार ग्लास जितना पानी आड़ करने के बाद इसमें जब उबाल आएगा तो हम इसमें आड़ करेंगे भीगा कर रखा हुआ दल्या दल्या एड़ करने के बाद इसको हम अची तरह से मिक्स कर देंगे जब हम दल्या डाल देते हैं इसमें एक बर अची तरह से हम मिक्स कर लेंगे उसके बाद इसको 20 मिनिट तक कुक होने के लिए रख देंगे इसी तरह तो 20 मिनिट के बाद ये देखे हमरत दल्या तकरीबन कुख हो चुका है अब हम इसमें आड़ करेंगे ओर्स आड़ कर देंगे जो भीगा कर रखे थे और्स बहुत जल्दी गल जाते हैं तो ओर्स आड़ करने के बाद आट से 10 मिनिट तक फिर से हम इसको कुख होने देंगे दल्या और ओर्स अच्छी तरह से कुख हो जाते हैं उसके बाद हम इसमें डालेंगे जो चिकन हमने रेशा रेशा कर लिया था इसको इसमें डाल कर अच्छी तरह से हमें इसको मिक्स करना है हमने ब्लेंड नहीं किया है चिकन बस इसके पीसे इसको रेशा रेशा कर लिया था चिकन अट करने के बाद इसमें जो हमने डाल ली थी सारी दाल इसमें डाल देंगे और साथ ही इसमें हम डालेंगे हरी मिर्चों का पेस्ट जो हमने लिया था अब इन तमाम चीजों को हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे हमने 10-15 मिनिट के बाद इसको ढकन हटा कर देखा है और ये अच्छी तरह से कुक हो चुका है सारे चीजे और यहां पर मैं इसमें हरा मसाला एड़ करूंगी हरी मसाले में हरा दनिया पुदीना और थोड़े से हरी मिच एड़ करकर फिर से इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दूंगी इसके बाद जो हरीज है हमने इसको एक बॉल में लेकर जो डाल गुटनी होती है उसी से हमने बहुत अच्छी तरीखे से इसको गोट लिया है ब्लेंडर का बिल्कुल इस्तेमाल नहीं किया है इस तरह करने से आपकी हरीज जो है बहुत ही मज़ेदार बनती है आप यहां देख सकते किस तरह जिगर्ड हो चुकी है ओर्स भी हमने डाला है उस वज़े से यह चिकनी भी हो चुकी है अगर आप इसको घोट के बनाएं तो बहुत ही मज़ेदार बनती है हरीज अब हमने हरीज को फिर से चूले पे रख दिया है हरीज घोटने के बाद आप बिल्कुल लो फ्लेम पर रख दे अब हम इसमें आड़ करेंगे काली मिर्ची का पौडर तकरीबन वन टेबल स्पून के खरीब और इसमें ब्राउन आनियन साइट कर देंगे और साथी असली घी मैंने गरम कर लिया था एक कप असली घी हम एड़ कर देंगे इसमें असली घी आप जरूर डाले इससे इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया बन जाता है उसके बाद इसको मिक्स करें और लो फ्लेम पर बिल्कुल सिम पर रखें आप इसको बीस मिनेट तक धकन धके को खोने दे और लास्ट में फाइनली हमने फ्लेम आफ कर दिया और इसमें हमने डाला है लेमन जूस एक कप भर कर और नीचे से उपर से अच्छी तरह से लास्ट में आप मिक्स करें और इसको एक सर्विंग बॉल में निकाल ले इसको एक बॉल में निकाल लिया है इसके उपर से हम डालेंगे ब्राउन अनियन्स और फ्राइ किये हुए काजू और इसके उपर से हम डाल देंगे थोड़ा सा असली गी यहाँ पर हमने इसको हरे धनिये और पुदीने के साथ गानिश किया है तो फ्रेंड्स आज की हैदरबादी हरीस रस्पी बनकर रड़ी है आप अपने घरों में इसको जरूर ट्राइ करें यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी रेशेदार बनी थी हमारी हरीस बहुत ही मज़े की बनी टिकन हरीस विट ओट्स यहाँ इसके इंग्रीडियन्स है यहाँ पर बारीक कटी हुई दो बड़े प्यास मैंने ले लिया है इस तरह और 500 ग्राम जितना मैंने चिकन ले लिया है हरा मसाला हरा धनिया पुझीना चार से पंच हरी मिर्चे और दो बड़े नीमबू मस्तिमाल करूंगी दो बड़े चमच मुंग दाल और दो बड़े चमच माश्की दाल दो बड़े चमच तूवर दाल ले लूँगी असली घी तीन बड़े चमच मैं इस्तिमाल करूंगी एक बड़ा कप जितना मैं ओट्स ले ली हूँ यानि 100 ग्राम्स है यह ब्रोकेंड वीड भी एक बड़ा कप 100 ग्राम्स ले ली हूँ नेक्स प्रोसेस हम क्या करेंगे चिकन ले लेंगे और सारे मसाले इसमें डाल देंगे इस तरह मिक्स करने के बाद इसमें एक लीटर पानी हम डाल देंगे इसको चूले पर रख दूँगी मैं और चिकन गलने तक इसको मैं पका लूँगी नेक्स प्रोसेस एक प्रेशा कोकर लेकर सारे डाले मैं इसमें डाल दूँगी और गला लूँगी इसको यहां देखिए चिकन गल चुका है तो मैं चिकन के पीसे से इसमें से निकाल दूँगी और हदी से गोश अलब कर दूँगी और यह पानी आदग हो चुका है इसलिए मैं इसमें एक लीटर पानी डाल रही हूँ एक उबाल आने के बाद इसमें ही मैं broken wheat डाल दूगी और mix कर दूँगे 10 minute के लिए रख दूँगे पकने के लिए दो उबाल आने के बाद इसमें oats डाल दूँगी मैं मैं oats बाद में इसलिए डाल रही हूँ की oats बहुत जल्दी कल जाते हैं इसलिए मैं बाद में डाल रही हूँ अच्छे से मिक्स कर दीजिए इसको ताकि कोई लंस ना रहे है इसमें यहां देखिए यह अच्छे से मिक्स हो चुका है तो इसको मैं 15 मिनिट तब पका लूँगी मीडियम फ्लेम पर रखकर और दूसरी तरफ जो हमने डाल गलाई थी वाच्छे से गल चुकी है तो मैं डाल गुटनी का इस्तिमाल कर रहे हूं इससे ही मैं घोट लूँगी प्लेंडर कर नहीं कर रहे हूं और उसके बाद इसमें मैं डाल दूँगी यह डाले इसके बाद मैं चिकन इसमें डाल दूंगी जो मैंने स्ट्रेट करकर रखा था यह भी मैंने ब्लेंड नहीं किया है बस इस तरह ही मैं डाल रही हूं इसमें इसके बाद इसको अच्छे से मिक्स करना है हमें यहां देखिए मैं डाल घोटनी का इस्तेमाल कर रही हूं यहां पर जिस तरह बवर्ची इस्तेमाल करते हैं उसी तरह मैं इससे ही घोट लूंगी सारी हरी जितना हो सकता है उतना आप घोट लेजिए गोटने के बाद इसमें हरा मसारा डाल दीजिए उसके बाद 2 टी स्पून जितनी काली मिर्ची का पौडर अब इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और 10 मिनिट तक इसको मीडियम फ्लेपर पकने के लिए रख दीजिए इस पे मैं फ्राई की उही प्यास दाल रही हूं मैंने ब्राउन कलर कर लिए थे तेल और गी में मैंने फ्राई कर लिए थे जब हम इसको म्हालते हैं तो हरी से का मजारी बैदल जाता है यह देखिए यहां पर मैं घी और तेल डाल रही हूँ जिसमें मैंने ओनियन फ्राइ किये थे और इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी इस तरह उसके बाद बिल्कुल सिंपर रखकर मैं दस मिने तक इसको पकने के लिए रख दूँगी हम बीना ब्लेंड किये ही हम सारे चीजे डाल दिए हैं और बस दाल गोठी से हिमने घोठ लिया है और इसमें हमने ओर्स पहुद ही लिकार नंट然后 कोष़ां बकुत ही जबर्दस ह हरश آپ देख सकते हैं और हम इसमें असली घी भी दालेंगे जटना डालेंगे आप उतनी मज़ेधार बनेगी आपकी हरीश अब हम इसमें असली घी डालेंगे जो मैंने तीन से चार टैبل स्पून ले लिये थे more मैं इसमें दाल दूंगी और फैनली मैं इसमें दालूंगी नीमू का रस जो दो बड़े नीमू जो मैंने ले लिये थे डाल कर एक बार मिक्स कर लूँगी इसको इसके बाद फ्लेम आफ कर दूँगी में ये देखिए रड़ी हो गई हमारी हरीस बहुत ही मज़ेदार तो अभी एक सर्विंग बॉल ले लेंगे उसमें दाल देंगे हम पहले भी मैंने एक तरीखा दिखाया था आपको हरीस बनाने का ये दूसरा तरीखा में दिखाई हूँ और्स के साथ है और सारी चीज़े हमने घोट लिये थे तो बहुत ही मज़ेदार बनती है इस तरीखे की भी हरीस आप एक बर जरूर ट्राई करें गादेशी के लिए उपर से मैं थोड़े से फ्राई आनियन्स दाल रही हूँ और हरा मसाला थोड़े से गाजर और फ्राई कियो है बादाम और उपर से घी डाल दूँगी और उपर से बॉइल किया हूँ अंडर रख दूँगी ये देखिए रड़ी हो गई हमारी जबर्दस थारीस आप ज़रूर ट्राई करें बिना मावा और बिना मिक पौडर के आज हम देखेंगे आज हम बनाएंगे घर में जो चीजे हमारे अवलेबल है उसी से हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार सेमी या शीर खूर्मा लॉकडोन भी चल रहा है तो हम बहुत ही इजी प्रोसेस से इसको बनाएंगे वीडियो जरूर एंट तक देखें अगर पसंद आई हो तो सबके साथ इसको जरूर शेयर करें चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हमने यहाँ पर ली है बारिक सेमी और चार टेबल स्पून जितना असले घी एक छोटी कप बरकर मैंने लिया है और चीनी का इस्तेमाल हुआ है मैं देड़ कप चीनी का इस्तेमाल करूंगी और यहाँ पर सूके मेवों में मैंने लिया है बादम और काजु को मैंने अच्छी तरीखे से चौप कर लिया है यह खर्बूस के बींच इस्तेमाल कर रही हूँ यहाँ पर क्यूंकि लॉक्टरॉन की वज़े से चीरंजी नहीं मिली थी मुझे तो इसलिए खर्बूस के बींच मैंने ले लिये थे और थोड़े से किसमिस और यहाँ पर खजूर चार खजूर का इस्तेमाल किया है आपके पस जो मेवा है आप उसी से ही ट्राइ करें और दे लिटर के खरीब दूद का इस्तेमाल हुआ है और तीन से चार इलाइची हम लेंगे फ्रेश इलाइची कूट कर दालिए सबसे पहले हम यहाँ पर एग बैजी लेकर इसमें आदा लिटर जितना दूद गरम करेंगे जो हमने आदा लिटर दूद लिया था इसकी कूटिटी आदी होने तक हम इसको अच्छे तरीके से गरम करेंगे लो फ्लेम पर रखकर जब इसकी quantity कम हो जाएगी इसमें add करेंगे हम थोड़ी से बादम दूद धंड़ा होने के बाद बादम और दूद को हम grand करकर इसका एक paste बनाएंगे इस तरह बनाने से condensed milk होआ या milk powder के जरूरत हमें नहीं पड़ेगी तो next हम एक वेजल लेकर इसमें हम डालेंगे असली घी इसमें add करेंगे हम dry fruits यानि की सुके मेवे जितने भी आपके पास सुके मेवे हैं वो ही इस्तिमाल करें अगर आपके पास जैदा है तो वो भी आप इस्तिमाल कर सकते हैं इसको थोड़ा सा fry करेंगे क्रिस्प होने तक यह देखें इसके बाद हम इसमें सेम पैंग में जो सेवी है इसको डालकर अच्छी तरीखे से भून लेंगे इसको सुनेरा रंग आने तक हम भूनेंगे आप बिल्कुल low flame पर रखकर ही इसको अच्छी तरीखे से भूनिएगा अगर आप flame high करेंगे तो सेमी जल सकती है यहां पर आप लोग देख सकते हैं इसका रंग चेंज हो चुका है और अची तरीखे से हमने इसको भून लिया है अब हम इसमें आड़ करेंगे एक लीटर जितना दूद एक लीटर दूद आड़ करने के बाद हम इसमें आड़ करेंगे दूद और बदम का पेस्ट जो हमने ग्राइंग करकर रखा था अब यह चीज़े डाल कर हम इसको अच्छी तरीखे से गरम करेंगे यानि कि सेमी कुकुक होने के लिए रख देंगे मीडियम फ्लेम पर जब इसमें एक उबाल आएगा तो हम इसमें आड़ करेंगे इलाइची का पॉडर फ्रेश इलाइची आप क्रश करकर डाले या कूट कर डाले तो बहुत यह बड़ी आसमेल आती है और टेस्ट भी बहुत यह अच्छा होता है इसके बाद इसमें हम डालेंगे चीनी जडेर कब चीनी का इस्तेमाल करें हुआँ चीनी डालने के बाद एक बड़ मिक्स करें और इसको मीडियम फ्लेम पर ही आप रख दे हमने इसमें बादम और दूद का जो पेस्ट है वो बना कर डाला है उस वज़े से सेमी में थिकनेस भी आएगी बहुत ही टेस्टी बनेंगे सेमी इसलिए इसमें कोई कर्नेंस मिल्क होआ या मिल्क पॉडर की जरूरत नहीं पड़ेगी आप दूद से ही मज़ेदार और बहुत ही टेस्टी शीर खुर्मा बना सकते हैं अब हमने इसमें ड्राइ फूर्ट भी आइड कर लिये हैं लो फ्लेम पर रखेंगे बिलकुल लो पर ताकि सेमी जो है अच्छे से कुक हो जाए जिस तरह यहां पर आप देख सकते हैं यह अच्छी तरीखे से थिक हो चुकी है और हमने इसको कुक कर लिया है अभी हम फ्लेम आफ कर देंगे और इसको एक सर्फिंग बॉल में निकालेंगे आप लोग भी शीर खुर्मे को इस तरह बनाने की कोशिश करें बहुत सिम्पल और बहुत मज़ेदार बना था शीर खुर्मा तो यह थी शीर खुर्मे की रेस्पी बहुत दानेदार बने थे आप लोग भी इसको जरूर ट्राइ करें इसके लिए वीडियो एंड तक जरूर देखें इद भी आ रही है तो इद के लिए भी आप ट्राइ करें इस ट्राइब की रेस्पी को अगर आपको मेरी आज की रेस्पी पसंद आती है तो लाइक और शेयर जरूर करें और साथ ही मेरे लेडिस्ट वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को क्लिक करें ताकि मेरे अपलोड किये ही वीडियो आप सबसे पहले देख सकें चलिए रेस्पी स्टार्ट करते है तो मिल्क पॉडर मैंने इस्तिमाल किया है 1 फॉर्थ कप इस कप से मैंने देख कप जितना मिल्क पॉडर का इस्तिमाल किया है और दूद इस कप में मैंने 4 टेबल स्पॉन दूद डाला है तो इस कप से मैं देख कप जितना दूद का इस्तिमाल करूंगी साथ ही 1 टेबल स्पॉन जितना मैदा तो टेबल स्पून जितना असली घी और लास्ट में बेकिंग सोड़ा यूस कर रही हूं है बेकिंग पॉडर आप ना यूस करें और नेक्स यहां पर एक पैन लिए है हम इसमें हम डालेंगे असली घी और इसको मेल्ट होने देंगे जब यह अच्छी तरीखे से मेल्ट हो जाएगा तो हम इसमें अड़ करेंगे दूद इस कब से मैं देड़ कब जितना दूद का इस्तेमाल कर रही हूं और एक बार इसको मिक्स कर देंगे मिक्स करने के बाद इसमें हम अहिस्ता से मिल्क पॉडर आड़ करेंगे बिल्कुल थोड़ा थोड़ा करकर आड़ करेंगे वन्ना इसमें लंप्स फॉर्म हो जाएंगे इसलिए इसी तरह हम आड़ करेंगे और तेज तेज हम इसको मिक्स करते रहेंगे यानि कि चमच चलाते रहेंगे यह देखिए हमने सारा milk powder इसमें add किया है और यहाँ पर जब आप इसको cook करें तो बिल्कुल low flame पर रखकर ही इसको cook करें लाम फ्री होनी चाहिए यह जब यह cook होते रहेगा तो थिक होते रहेगा जिस तरह आप यहाँ पर देख सकते हैं इसमें थिकने साने लगेगी यह देखिए आप देख सकते हैं कितना थिक हो चुका है आप इसको 15-20 मिनिट तक low flame पर ही cook करते रहें यहाँ देखिए बिल्कुल थिक हो चुका है थोड़ा सा वाटरी है और ज्यादा सॉफ्ट होने तक मैं इसको cook करूंगी जब यह अच्छी तरीखे से cook हो जाएगा तो पैन से यह सप्रेज होने लगेगा जिस तरह आप देख सकते हैं अब यह जो डो है milk powder का बिल्कुल ready है अभी हम flame off कर देंगे और इसको धंड़ा होने के लिए रख देंगे और यहां पर देखिए एक plate में हम इसको निकाल रहे है धंड़ा होने के बाद हमने इसमें add किया है 1 टेबल स्पून मैदा और बिल्कुल चुटकी पहर जीतना baking powder इस्तेमाल किया है मैदा add करने के बाद आप इसको बहुत अच्छी तरीखे से गूनें ताकि ये दो जो है बहुत ही soft होनी चाहिए इसमें बीज़ बीज़ में हम milk पी add करेंगे जुरत पनने पर जिस तरह आप यहां पर देख सकते हैं इसी तरह हम इसको गून लेंगे अभी हम और यहां देखिए हमारा डो बनकर रड़ी है यह देखिए soft सा डो बहुत ही soft बना है डो तो अभी हम इसको side में रख देंगे और दूसरी तरफ चाशनी या शीरे की preparation करेंगे इसमें हमने one cup जितना चीनी डाला है और same cup से हमने इसमें पानी भी डाला है same cup से मेंने देड़ कप पानी का इस्तेमाल किया है और साथी थोड़े जाफरान के धागे डाल देंगे अगर आपके पास गुलाब जल है तो गुलाब जल भी आप जरूर डाले उससे भी बहुत ही बड़िया टेस्ट आता है जब चीनी अच्छी तरीके से डिजॉल्व हो जाएगी तो हम इसमें डालेंगे इलाइची का पॉरर और इसको दस मिनिट तक कुकोने देंगे यहां देखिए हमारा शीरा बनकर रड़ी है यानि कि चाशनी यह अच्छी तरीके से ठिक हो चुकी है तो साइड में कर देंगे और गुलाब जामून का जो डो है मैंने एक बॉल में ले लिया था अब इसके हम छोटे छोटे से बॉल्स बनाएंगे बिलकुल सौफट से बॉल्स बनाना है इसमें कोई क्रैक्स नहीं होनी चाहिए पहले इस डो को ले अच्छी तरीखे से अपने हाथ में प्रेस करें पिर इसके रॉण बाल्स बनाएं इससदा करने से बाल्स में नहीं आएंगे, यहां देखिए हमने सारे बाल्स रिडी कर लिए है नेक्स्ट हमने एक पैन में ऑईल लिया है इसको भी हमने गरम किया है आप ऑईल या घी भी ले सकते हैं ज्यादा ऑईल गरम नहीं करना है बिल्कुल लो फ्लेम पर रखकर हलके से हम गरम करेंगे यहां पर मैं चेक कर रहे हूँ तो जो गुलाब जामन हमने बनाया है इसको फ्राइ कर देंगे आप बिल्कुल लो पर फ्लेम रखे और तेल भी हलका सा गरम करें जैसे कि आप देख सकते हैं तेल बिल्कुल हलका सा हमारा गरम है और इसको इसी तरह हम अहिस्ता ही फ्राइ होने देंगे जब तक कि इसका कलर नहीं जाता हम एक छोटा सा स्पून लेंगे उसकी मदद से हम इसको टर्न करेंगे हलके हलके से ये देखिए इसका कलर चेंज हो चुका है तो मैं इसको निकाल रही हूं बिलकुल सुनेरा रंग आने तक हम इसको फ्राइ करेंगे अगर आप स्पून से ना टच करें तो आप जो पैन है उसको इस तरह थोड़ा सा हलाए तो फ्राइ हो जाएंगे तो यहां आप देख सकते इसका कलर सुनेरा हो चुका है अगर आप ज्यादा ब्राउन कलर चाते तो और ज्यादा फ्राइ करें इसको यह कलर ही चाहिए मुझे तो अभी मैं इसमें से निकालूंगे और जो हमारे चाशनी ही, इसमें हम डाल देंगे जब आप गुलाब जमून फ्राइ करते हैं साथ ही आप चाशनी के अंदर डाल दे ताकि गुलाब जमून के अंदर तक चाशनी जा सकी इसको हम दो गंडों के लिए इसी तरह छोड़ देंगे यहां पर मैंने थोड़े से आमन चॉप कर लिए थे दो घंटे हो चुके हैं तो दो घंटों के बाद हमने इसको हटा कर देखा है तो इसका साइज चेंज हो चुका है गुलाब जामून बहुत ही मज़ेदार लग रहे तो चलिए हम इसको एक प्लेट में सर्फ कर देंगे आप लोग भी इस रेस्पी को अपने घरों में ज़रूर ट्राई करें एक बर आपके घर में बनाएं सब को खिलाएं अगर आपको रेस्पी पसंद आई है तो ज़रूर इस रेस्पी को फैमली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और ये देखिए मज़िदार से गुलाब जामुन इसके ओपर से थोड़ा सा हम चास्टनी डाल देंगे यानि कि शुगर सीरप और साथ ही चौप क्यों है आमंड्स यानि कि बादम ये देखिए हमने बादम भी डाल दिया है उपर से तरह मैंने दूसरी भी एक कप रड़ी की है ये देखिए फ्रेंड्स बहुती मज़िदार और सौफ से गुलाब जामुन बनकर रड़ी होये थे आप लोग भी अपने घरों में एक पर ज़रूर ट्राइ करें बहुती डिलिशियस रस्पी है ये फ्रूर्ट सलट बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर फ्रूर्ट ले लिए है ये कॉक्टेल फ्रूर्ट मैंने इस्तिमाल किये है तिंगी आप चाहे तो घर के भी इस्तिमाल कर सकते हैं कॉक्टेल फूर्स में सब मिलक राते हैं तो इसलिए मैंने यह ले लिए है आप दूसरे फूर्स का भी इसमें इस्तिमाल कर सकते हैं और 90 ml का मैं कर्णेंस मिल्क यूज़ कर रही हूँ यहाँ पर उसके साथ-साथ यहाँ पर क्रीम मैंने ले लिया है फ्रेश क्रीम आप इसमें चाहे तो ठिक क्रीम या विपिंग क्रीम का भी इस्तिमाल कर सकते हैं और थोड़े से चॉप कियो हैं आमंड्स और साथी स्पॉंज केक मैंने ले लिया है और यहां पर initial के लिए मैं थोरे dry fruits का इस्तिमाल कर रहे हूं यहां पर अजीर काजू, पिष्टा, बदाब, और ख़जूर का इस्तिमाल कर रहे हूं आप जाहे तो दूसरे dry fruits का भी इस्तिमाल कर सकते हैं इसके बाद सबसे पहले हम यहाँ पर स्पॉंज केक जो है उसके उपर हम शुगर सीरप इस तरह लगा कर रख देंगे इसको इसको शुगर सीरप लगा कर इसको हम फ्रिज में रख देंगे यह देखिए इस तरह इसके बाद एक बॉल ले लेंगे हम अब हमारी जो क्रीम है व मैंने वन फॉर्थ कप अफ क्रीम इस्तेमाल की है अब क्रीम दालने के बाद इसको हम अच्छे से फेट लेंगे अगर आपकी क्रीम बहुत ही थीक है तो थोड़ा सा दूद दाल कर आप उसमें फेट सकते है अच्छे से इस तरह फेटने के बाद हम इसमें हमारा कंडेंस मिल्क दाल देंगे 90 ml अफ कंडेंस मिल्क अगर आप मीठा बहुत ही ज़्यादा पसंद करते है तो आप इसमें शहेद कभी इस्तेमाल कर सकते है और कंडेंस मिल्क दालने से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इसलिए बस मैं कंडेंस मिल्क ही इस्त अच्छे से हम लगातार मिक्स करेंगे अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे कंडेंस मिल्क और आमार्ण्स क्रीम इन सब चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे इसके बाद जो हमारा फ्रूट्स कॉक्टेल है वो हम इसमें डाल देंगे यह डालने के बाद इसको भी हम इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारे फ्रूट्स सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको मैं फ्रीज में रखतूंगी क्यूंकि इसमें फ्रीज में रखने से और धंडा चील हो जाएगा, अच्छा टेस्ट आएगा, ये देखें, इस तरह हो गया है, यहां देखी ये सब चीजें अच्छे से थंडे हो गए है, हमने फ्रीज में से निकाल दिया, सबसे पह उसको उसके शुगर सिरप से निकाल ले और एक बर अच्छे से वाश कर ले उसके बाद उसका पानी चान ले उसके बाद ही आप उसको इस्तेमाल कीजिए यहां पर देखिए यह एक लेयर भी हो गई है और यहां पर मैं ड्राइफ फूट्स दाल दूँगी जो मैंने पहले चौप करकर रख दिये थे यह देखे अंजीर और खजूर बादम पिस्ता सब कुछ डाल दूँगी में थोड़े से ड्राइफ फूट्स पिस्ता और बादम मैं बचा कर रख लोंगी गार्निशिंग के लिए और इस रेसिपी को अगर आप थंडा सर्फ करें तो बहुत ही मज़ेदार लगेगी पर मैं आइसक्रीम रख दूंगी पहले मैं नहीं दिखाई थी अभी लास्ट में मैं इस तरह यहां देखे इस तरह मैं इस पर रख रही हूं मैंने स्ट्राबेरी फ्लेवर इस्तेमाल किया है आप चाहे तो कुन सब भी फ्लेवर इस्तेमाल कर सकते हैं इसी तरह सारा आइसक्रीम हम इस पर रख देंगे मेरे रेसेपिस आप लोग देख रहे हो और अब तक आप सबस्क्राइब नहीं करे हो तो प्लीज मेरे चानल को सबस्क्राइब कीजिए और भी रेसेपिस देखने के लिए आइसक्रीम इस तरह रखने के बाद स्लाइस किये हुए स्ट्रॉबेरिस को मैं साइड में रख दूँगी गानिशिंग के लिए इस तरह रख देने के बाद ऊपर से थोड़े पिस्ता दाल दूँगी गानिशिंग के लिए यहां पर आप जब सर्फ करना है तब ही आप इसके ऊपर आइसक्रीम रखिएगा वरना यह सारी आइसक्रीम खराब हो जाएगी और यहां पर गानिशिंग हो गया है यहां पर देखिए रेडी हो गई हमारी फ्रूट सेलेड आइसक्रीम बहुत ही मज़िदार और क्रीमी है यह यह डिजर्ट रेस्पी आप ज़रूर ट्राई करें डिफरेंट रेस्पीस भी कभी ट्राई करनी चाहिए अगर आपको मेरे रेस्पीस पसंद है तो आप मेरे रेस्पीस को शेयर करें इसमें मैंने बहुत ही हल्दी इंग्रेडियन्स यूस किया है और यह खीर मैंने डिफरेंट बनाई है तो यह खीर किस तरह बनाते है आपको जानना है तो आप इस recipe का पूरा वीडियो देखेगा और इसको जादा से जादा शेयर करें खीर बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर दूद का इस्तिमाल करेंगे फुल फैट दूद हमने ले लिया है यह दो लीटर का दूद हमने इस्तिमाल किया है और चार से पांच टेबल स्पून जितना मैं कस्टड पॉडर ले ली हूँ यहाँ पर और साथी मिल्क पॉडर का इस्तिमाल कर रही हूँ एक बड़ा कब जितना मिल्क पॉडर मैं ले ली हूँ और साथ ही यहां पर ड्राइफ फूर्स को मैं ब्लेंड कर लूँगी पौडर की तरह तो यहां पर एक हम बाउल ले लेंगे इसमें डालेंगे दूद जो की हमने दो लीटर ले लिया था फुल फैट मिल्क चाहिए हमें तो इसको हम बाउल करेंगे दो उबाल आने के बाद इसको हम लो फ्लेम पर रखकर ही कुक कर लेंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं उबाल आ चुकी है तो अभी हम इसको नीचे से मिक्स करेंगे ताकि ये नीचे से ना चिपके इसी तरह मिक्स करते हुए हम ये कुक करते रहेंगे आप दूद को अच्छे से बॉइल होने दे लो फ्लेम पर रखकर और इसको मिक्स करते रहे लगातार जब दूद की क्वैंटिटी कम हो जाती है ने 2 लिटर इस्तेमाल किया है दूद तो 1 फॉर्थ इसको क्वैंटिटी कम होने के बाद आप इसमें केसर या स्जाफरान के धागे एड़ करें और फिर से इसको लो फ्लेम पर ही 10 मिनिट तक इसी तरह बॉइल करते रहे इसकी स्मल बहुत ही अच्छी होती है और यह बहुत ही अच्छा है हेल्थ के लिए तो हमने इसमें जाफरान डाल कर मिक्स करते रहेंगे 10 से 15 मिनिट तक मिक्स करेंगे ऐसी तरह मिक्स करने के बाद हम इसमें áड़ करेंगे बादाम बारिक नहीं मोटा ही रखा है यह हम इसमें डाल डेंगे बहुत फाइन बारिक नहीं पीछना है हमें मोटा ही इस तरह रखना है यह काजु और पिस्ते का पॉडर है यह भी हम इसमें अच करदेंगे अब ये पिस्ता है इसको भी डाल देंगे ये सारे डाल कर हम इसको अच्छी तरीखे से मिक्स कर लेंगे अब इसको हम 20 मिनिट तक लो फ्लेम पर रखकर इसी तरह हम कुक करते रहेंगे ये सारे ड्राइ फ्रूर्स डाल दिये हैं इसका भी बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा बाद 20 मिनिट के बाद ये मिल्क पॉडर है इसमें मैंने थोड़ा दूद या पानी भी आप आड़ कर सकते हैं इसका एक मिक्स्टर बनाकर इसको भी हम ये जो खीर है इसमें डाल देंगे यह पर मैं दूसरी बात पताना चाहूंगी मैंने मिल्क पॉडर इस्तेमाल किया है आप यहां पर फीका खोया भी आड़ कर सकते हैं उससे भी बहुत ही जबरदस टेस्ट आता है तो अच्छे तरह से मिक्स कर लेंगे हम और 15 मेट तक लो फ्लेम पर ही इसी तरह कुप कर लेंगे उपर से इस तरह मलाई जमते रहेगी तो इसको जमने नहीं देना चाहिए हमें इसके बाद इसमें हम आड़ करेंगे चीनी, देड़ कब जितनी चीनी या शकर हम इसमें आड़ करेंगे, आप अपने तेस के हिसाब से आड़ करेगा, आप अगर मीखा ज्यादा ही पसंद करते हैं तो ज्यादा भी आड़ कर सकते हैं, और ये देखिए, साइट से इस तरह य जो कि हमने चार से पांच टेबल स्पून जीतना यूज़ किया है. अब हमारे सारे इंग्रेडियन्स हमने डाल दिये हैं, अभी बस हम लो फ्लेम पर रखकर इसको मिक्स करते रहेंगे. बीस मिनिट तक जो फ्लेम पर ही कुक करेंगे इसको, ये ठिक हो जाएगी, ये देखिए, और यहां पर आप देख सकते हैं, हमारी खीर ठिक हो चुकी है, ये थंडी होने के बाद और ज्यादा ठिक हो जाएगी, तो अभी मैं फ्लेम आफ कर चुकी हूँ, और हमारी खीर ये रेसिपी भी है, क्योंकि हमने हेल्फ वाइस बहुत ही अच्छे इंग्रिडियंट्स हमने इसमें यूज किये है, आप इसको थंडा सर्फ करें, इसको 2-3 घंटे फ्रिज में रख दे, यहां देखिए, हमारी मज़ेदार खीर बनकर रेडी है, जो कि हमारी ड्राइफ फ इस रेसिपी का पूरा वीडियो देखिएगा, अगर पसंद आई हो तो अपने फ्रेंज के सथ इसको जरूर शेयर करें, खीर बनाने के लिए सबसे पहले हम यहां पर लेंगे बासमती राइस, जो कि मैंने वन कप ले लिया है, और इसको मैं आदे गंटे पहले बिगा कर र यहां पर एक कप भड़कर मैंने मिल्क पोडर का इस्तेमाल किया है, और साबुदाना है यह, साबुदाना हाफ कप मैंने ले लिया है, और यहां पर मूंगाल भी मैंने हाफ कप लेकर इसको भीगा कर रखा है, और यहां पर मैंने खजूर और अंजीर को भीगा कर रखा है, साथी यहां पर मैंने सारे ड्राइफ फूर्ट्स ले लिया है इसको चॉप कर लिया है इसको भी मैंने भिगा कर रख लिया है काजू, पिस्ता और बादाम और यहां पर मैंने इलाइची का पाउडर ले लिया है त्री टीस्पून जितना तो यह खीर बनाने की इंग्रिडियन्स है, इसके बाद हम एक प्रेशा कूकर ले लेंगे, इसमें डालेंगे चावल जो की हमने भिगा कर रखे थे इसमें ही आइड करेंगे हम मौनकी डाल जो की हमने भिगा कर रखी थी और साथी साबू दाना इसके बाद हम इसमें आड करेंगे पानी यह मैंने तकरीबन देड़ ग्लास जितना पानी डाला है और भिगा कर रखे हुए खजूर और अंजीर भी इसमें डाल देंगे और एक पर इसको मिक्स कर लेंगे और इसका ढ़कन लगा कर हम इसको त्री वेजिल साने तक कूप करेंगे और दूसरी तरफ हम यहाँ पर एक पतीला ले लेंगे इसमें डालेंगे असली घी दो बड़े टेबल स्पून जीतना और इसमें डालेंगे सीमिया और इसको थोड़ा सा लाइट सा भूंड लेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं इसको थोड़ा सा कलर चेंज हो गया है तो इसको एक मैं बॉल में निकाल लूँगी और दूसरी तरफ जो हमारे चावल है यह अच्छे से गल चुके है यहाँ देखिए बहुती नरम हो चुके है तो अब हम यहाँ पर इसको साइड में रख देंगे और यहाँ पर हम पतीला ले लेंगे फिर से और यह गरम होने के बाद इसमें डालेंगे दो लीटर जितना दूद मैंने यहाँ पर फुल फैट दूद का इस्तेमाल किया है और इसको बॉइल करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं एक बॉइल आ चुका है इसको अच्छे से आउटाएंगे थोड़ी देर यह इसकी स्मेल जाने के बाद इसमें हम आड़ करेंगे हमने दूद को अच्छे से ओटा लिया है इसके बाद इसमें हम डालेंगे सेम्विया जो की हमने थोड़ा सा रोस्ट किया था अब इसको कूक करेंगे थोड़ी देर के बाद हम इसमें आड़ करेंगे ड्राइ फूर्ट्स पदाम, पिस्ता, काजू अब इन सब चीजों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे बॉयल होने देंगे इसको इसमें मैं डाल रहे हूं इलाइची का पौडर, त्री टीस्पून जितना आप मीडियम फ्लेम पर रखकर ही इसको कूक करें इसके बाद यहां पर मैं इसमें डालूंगी जो हमने कूक करें थे चावल, डाल और साबू दाना यह डाल कर इसमें मैं अच्छे से मिक्स कर लूंगी इसको अच्छी तरह से मिक्स करें, इसमें कोई लंस ना रहे, देखिए मैंने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है, इसमें कोई लंस नहीं है, इसके बाद यह थोड़ी देर बॉयल होने के बाद इसमें मैं आइक कर रही हूं, मिल्क पौडर, इसको मैं पानी में मिक्स फ़ी इसको कूख करेंगे लो टू मेडियम फ्लेम पर ही और इसमें मैं डाल रही हूँ छोप क्यों है खजूर और अंजीर और साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ चीनी इस कब से मैंने दो कब चीनी का इस्तेमाल किया है और लाश में में डाल रही हूँ बिल्कुल हाफ तीस्पून जितना नमक कोई मीटी चीज बना रहे है तो उसमें थोड़ा सा नमक अब डाले तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है तो इसको मिक्स करते रहेंगे हम यहां आप देख सकते हैं यह थिक हो चुका है जब तक कि यह थिक नहीं हो जाता हम इसको कुक करेंगे तो यहां पर इसकी consistency कुछ इस तरह है तो अभी मैं इसका flame बन कर दूँगी यह इतनी थिक हो चुकी है और इसको मैं फ्रिट में रख दूँगी चार गंटों के लिए या आप दो गंटों के लिए भी रखे और ज्यादा थिक हो जाएगी तो इसको मैं एक serving ball में निकाल रहे ह यहां देखें धंडी होने के बाद और ज्यादा यह थिक हो चुकी है तो हमारी शाही खीर बन कर रड़ी है यहां पर यहां पर मैं थोड़े अंजीर और थोड़े से ड्राइफ फूर्स के साथ इसको गार्णिश कर लूँगी तो यहां पर देखें हमने इस तरह इसको गार्णिश कर दिया है एक छोटे serving ball में निकालेंगे यह बहुत ही मजेकी बनी है और बहुत ही टेस्टी भी बनी है तो ज़रूर ट्राइ करें बच्चों को तो बहुत ही पसंद आएगी तो यह थी हमारी शाहई खीर की recipe हो वन लीडर आफ मिल्क इस ग्लास ते मैं दो ग्लास इस्तेमाल करूंगी यह अब इस जाते हैं और यह खोया है जो होममेड है मैं मेरे चैनल पर डाल कर रखी हो उसमें जाकर आप देह सकते हैं यह अब कैदू हैं यह बॉइल कद्डू है इसका प्रोसेस भी मैं आपको दिखाऊंगी और ये काजू हुए दो चमच मैंने इस्तेमाल की है आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं और कंडेंस मिल्क है ये 130 ml of कंडेंस मिल्क मैं इस्तेमाल करूंगी और ये चीनी हाफ कप इस्तेमाल करूंगी मैं इस अबुदाना है दो बड़े चमच मैं इस्तेमाल करूंगी बिगाओ कर रखे है वो ये ड्राइफुर से अलरी मैं बिगा दी थी काजू बादम पिस्ता है जो गार्निशिंग के लिए इस्तेमाल होगा और ये ग्रीन पुट कलर है एक चुटकी जीतना मैं इस्तेमाल करूंगी इसका और ये मेर अगला प्रोसेस आपको दिखा दी हूँ एक बॉल ले लीजिए इसमें जो हमारा कदू है वो आज कीजे पहले में कदू का प्रोसेस दिखाऊंगी आपको जो इसका मॉइस्चर है जितना भी पानी है वो सूपने तक अब अच्छे से इसको मिक्स कीजिए सिंपर रखकर ब अब नेक्स प्रोसेजर किया है अब हम इसमें क्या करेंगे अच्छे से इसको भूनी लिया अब अब इसमें हम एड करेंगे वन कप ऑफ वाटर ताकि अच्छे से गल जाए और दस मिनिट तक इसको इस तरह पकने के लिए रख देंगे डखकन डखकर अब पकने के लिए रख दीजिए यह देखिए हमारा कदू गल चुका है अभी दखरीबन हाँ यह पॉफेक्टली गल चुका है अभी अभी हम नेक्स्ट प्रोसेस स्टार्ट करेंगी हमारा खेर के लिए मैंने एक बॉल ले लिया है बड़ा सा इसमें हमारा आड करेंगे हमारा दूद दूद कब मैं इस्तेमाल कर रही हूं यह वन लीटर है अब इसको अच्छे से चलाते रहें नीचे से बिल्कुल ना चिपके दूद बिल्कुल नहीं जलना चाहिए और सिंपर रखकर ही आप बनाईए इसमें बॉइल आने तक आप कुग कीजिए इसमें तीन बॉइल आना चाहिए जब तक आप कुछ मत आड किजिए इसमें और बीच में हर तीन मिनिट आप चलाते रहें इस तरह साइड से और बीज में बिल्कुल नहीं चिपकना चाहिए ये दूद बॉइल हो गया है अब हम क्या करेंगे इस कब से हाफ कॉप अफ दूद में निकाल लूँगी इसका क्या करना है मैं आपको बताऊंगे बाद में ये देखें तीन बॉइल आ चुके हैं हमारे दूद की कच्छी स्मेल भी जानी चाहिए जब तक आप इसको अच्छे से पकाईए बिल्कुल सिंप पर रखकर ही पकाईए हर तीन मिनिट अब चलाते रहिए इसको देखें अच्छे से बॉइल हो चुका है दूद अब हम क्या करेंगे इसमें मैं तीन से चर बड़े चमच इस्तिमाल कर रही हूं साबुदाने के इसको अच्छे गलने तक हम पकने के लिए अब निक्स टेप हम क्या करेंगे इसमें हम लेंगे चीनी अभी हम चीनी को भी इसमें आड कर देंगे हाफ कप मैं इस्तेमाल कर रही हूं चीनी का अच्छे से मिक्स कर लिजिए ताकि चीनी अच्छे से डिजॉल्व हो जाए पर पांच मिनट बाद पांच मिनट तक मिक्स करते रहें इसे ही आफ फिर नेक्स टेप हम क्या करेंगे इसमें जी हम ले लेंगे ये पैस्ट ये पैस्ट क्या है खोया काजो का पैस्ट और जो हम दूद निकाल कर रखे थे हाफ सारा मैं इसमें मिक्स कर दिया। अब ये मिक्सर क्या करेंगे हम उसमें तो में डाल कैकर क wohya, ka mileage का पेस्ट और mental जब की अभ सिखे अगा बिदेव आप िदेन का मिक्सिर है ये अब हम ये खिर में आट कर देंगे ये देखिये मैं जपाशनलगे आप ये गिस में कोई लम्स ना रहे खीर में अब नेक्स टिप क्या करूंगी मैं मेरे कंडेंस में ही ले लूँगी और अड़ कर दूँगी इससे थिकनेस भी आती है बहुत मज़ेदार होती है खीर अच्छे से मिक्स कीजिए कोई लम्स ना रहे और बिल्कुल नीचे से ना चिपके अब क्या करेंगे बस दस मिनिट तक सिंप पर रखकर आईस से ही पकाएंगे हैं अब देखो दस मिनिट हो गए है अब लौकी जो बॉइल की हुई थी वो हम एड़ कर देंगे इसमें देखें मैंने आयक कर लिए सारी लोगी और अच्छे से एक मिक्स दे देंगे और इसको इसमें आग करेंगे हम थोड़ा सा बस चुटकी भर जितना वेनिला एसेंस तो पाउडर है और इसमें मैं आग करूंगी थोड़ा सा बिल्कुल चुटकी भर जितना ग्रीन फूट कलर अब अच्छे से मिक्स कर लीजिये सारा और फूट कलर ज्यादा मत इस्तिमाल के जिए खीर हमें बस जो गड़ू का कलर है उस कलर की खीर रहनी चाहिए अच्छे सेमिक्स कर लीजिए सारे इंग्रिडियियन्स और पांच मिने तक इस तरह ही पकने के लिए रख दीचिए से अब लास्टली फाइनली आड करेंगे हम चॉप किये हुए हमारे ड्राइब फ्रूट्स और सिंपर रखकर मिक्स कीजिए दो मिनिट तक फिर फ्लेम बंद कीजिए अब इसको टू टू फोर हर्स हम क्या करेंगे रिफ्लेट करेंगे उसके बाद हम सर्फ करेंगे देखे कितनी मज़ेदार बनती है यह देखे कितनी मज़ेदार बन चुकी है कद्यूगी की